Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 8th of September 2021. तो गाइज आज है तारीख 8 सितंबर 2021 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में किसी कंट्री को नहीं देखना है, आज मैप में जाकर देखना है एड्रियाटिक सी को, इसके आसपास कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। देखो यहाँ पर अफगानिस्तान के बारे में चर्चा हो रही है। आपको मालूम है अफगानिस्तान के अंदर पूरी तरह से तालिबान का कंट्रोल आ चुका है। अभी हम लोगों ने हाल ही में बहुत सारे आर्टिकल्स कवर करे हैं कि तालिबान क्या चाह रहा है आज के टाइम पर, अपनी नई सरकार बनाना चाह रहा है अफगानिस्तान के अंदर, लेकिन अभी के लिए वो सरकार नहीं बना पा रहा है। क्यों? क्योंकि जो यहाँ पर लोग हैं, तालिबान के लीडर्स हैं, उनके बीच में आपस में डिस्प्यूट देखने को मिला पावर्स को लेकर। लेकिन अब यहाँ पर एक नई अनाउंसमेंट कर दी है तालिबान ने। तो यहाँ पर इन्होंने अनाउंसमेंट करा है कि ये इनकी एक सरकार आने वाली है, जो गवर्नमेंट आएगी वो एक इंटरिम गवर्नमेंट होगी। इंटरिम मतलब टेम्प्ररी बेसिस पर यहाँ पर एक गवर्नमेंट लाने वाले हैं और उनके जो टॉप लीडर्स होंगे उस सरकार के, उसके बारे में एक छोटी सी अनाउंसमेंट करी गई है तालिबान के द्वारा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ट्यूसडे इवनिंग में जो तालिबान के चीफ स्पोक्समैन है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद, इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में काफ़ी सारी बातें बोली हैं कि इनकी जो नई सरकार होगी वो एक इंटरिम वाली होगी, मतलब कि टेम्पररी बेसिस पर होगी, और उस सरकार के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर होने वाले हैं वो होंगे मुल्ला मोहम्मद हसन अखंड। ये कौन है? ये हैं एक तरीके से तालिबान वेटरन, साथ ही साथ जो शूरा काउंसिल है उसके हेड भी रह चुके हैं। उसके बाद इन्होंने बोला जो इंटीरियर मिनिस्टर होंगे उनकी पोजीशन किसको दी जाएगी, वो दी जाएगी सिराजुद्दीन हक्कानी को, जो कि एक लीडर है हक्कानी नेटवर्क के। तो अभी यहाँ पर ये छोटी सी अनाउंसमेंट की गई है तालिबान के द्वारा, और यहाँ पर आने वाले टाइम पर और भी इसके ऊपर हमें आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। तो अभी ज़्यादा कुछ नहीं है, इतना बस आप एक आइडिया रख सकते हो और उसके बाद अभी न्यूज़ को ये हटा दो, अभी ज़्यादा काम की नहीं है, अभी छोटा सा एक आइडिया रखना है बस। उसके बाद बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे जीएस पेपर टू पॉलिटी पर्सपेक्टिव से। यहाँ पर चर्चा हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट पूरी तरह से एग्री हो चुका है कि जो पेगासस केस प्रोब है, मतलब कि आपको मालूम होगा जो पेगासस को लेकर काफ़ी ज़्यादा मुद्दा उठा था पिछले कुछ महीनों पहले, तो हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, पेगासस एग्जैक्टली क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ यहाँ पर हम बात करेंगे मुद्दा क्या चल रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर कह रहा है ये जो पेगासस वाला पूरा का पूरा केस है इसकी इन्वेस्टिगेशन को लेकर जो सुनवाई होने वाली है वो आगे होने वाली है, ठीक है। एक तरीके से उसको अभी के लिए पोस्टपोन किया गया और तेरह सितंबर को यहाँ पर यह सुनवाई होगी, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने स्टेटमेंट दिया है। अब आप कह सकते हो कि इस केस में क्या है एग्जैक्टली, तो हम लोग इसको धीरे धीरे समझेंगे क्योंकि बहुत सारे लोगों को मालूम है इसके बारे में, काफ़ी बार पढ़ा चुका हूँ, ज़्यादा पहले का मुद्दा नहीं है, अभी एक डेढ़ महीने पहले से ये कवर किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोगों को मालूम होगा लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं भी मालूम होगा। तो सभी को यहाँ पर हम लोग एक तरीके से कवर करवाने की कोशिश करेंगे। तो क्या हुआ था मुद्दा, ये जुलाई 2021 से मुद्दा शुरू हुआ, ठीक है। अब क्या है देखो, बहुत सारे जो मीडिया आउटलेट्स हैं इन्होंने एक रिपोर्ट पब्लिश करी, इन्होंने बोला जो ये पेगासस है, पेगासस क्या है, एक सॉफ्टवेयर है, स्पाइंग सॉफ्टवेयर, जासूसी करने के लिए यहाँ पर काम आता है। तो इन्होंने यहाँ पर जो रिपोर्ट आई थी मीडिया के द्वारा, इन्होंने बोला इस पेगासस स्पाईवेयर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है भारत के अंदर, पॉलिटिशियंस के खिलाफ, जर्नलिस्ट के खिलाफ और बहुत सारे ऑफिशियल मिनिस्टर्स हैं उनके खिलाफ यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया गया। इंडिया के साथ साथ और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर इस्तेमाल किया गया। अब यहाँ पर रिपोर्ट ने यह बोला इंडिया के अंदर लगभग 40 लोगों की जासूसी की गई है इस पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर कर, ये डिस्कशन हुआ। देन उसके बाद आप कह सकते हो बहुत सारे पिटिशंस डाले गए सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि आप लोगों को यानी सुप्रीम कोर्ट को क्या करना पड़ेगा, एक इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी इस पेगासस स्पाईवेयर को लेकर, क्योंकि ये काफ़ी हद तक खतरा है हमारे देश के लिए। हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, जर्नलिस्ट हैं, ऑफिशियल मिनिस्टर्स हैं, उनकी जासूसी की जा रही है इस पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल करके। तो यहाँ पर यह मुद्दा उठा कि इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो। तो इन्वेस्टिगेशन का मुद्दा ये काफ़ी टाइम पहले अगस्त से ही उठ रहा है, लेकिन अभी तक यहाँ पर प्रॉपरली सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसकी सुनवाई हुई नहीं है। तो अभी एक जो तीन जज की बेंच है उनको हेड किया है हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है एन वी रमन साहब ने, और इन्होंने यहाँ पर बोला ये जो हेयरिंग होगी ये एक तरीके से थर्टीन सितंबर को हेयरिंग होने वाली है। आज एट सितंबर है तो थर्टीन सितंबर को वापस से ये आर्टिकल न्यूज़ में देखने को मिलेगा या उसके अगले दिन देखने को मिलेगा। तो वापस से ये इशू के बारे में डिस्कशन होगा और इस पूरे केस की सुनवाई होगी। अब यहाँ पर ये हो गया मुद्दा, ये हमने करंट इशू पढ़ लिया क्या एग्जैक्टली चल रहा है, इसकी केस की यहाँ पर हियरिंग होगी। बट अभी यहाँ पर हम लोग समझेंगे ये पेगासस एग्जैक्टली क्या है, क्योंकि प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से वहीं से आर्टिकल बन सकता है। अब यहाँ पर देखो जो ये पेगासस है ना वो इस वाले घोड़े को कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसके विंग्स हैं, इसके पंख हैं, तो इसको यहाँ पर पेगासस बोला जाता है। इसी के नाम पर एक तरीके से इस सॉफ्टवेयर को तैयार किया गया है। अब यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर में क्या होता है, देखो इससे बहुत सारे नुकसान भी हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, ये जो सॉफ्टवेयर शुरुआत में बनाया गया था ना, ये बनाया गया था टेररिस्ट को टैकल करने के लिए। जो भी टेररिस्ट हैं, आतंकवादी हैं, उनको एक तरीके से उनकी यहाँ पर जासूसी करने के लिए, उनकी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए यहाँ पर यह बनाया गया था। लेकिन आज के टाइम पर बहुत सारी कंट्रीज़ क्या कर रही है, अपनी ही कंट्री के अंदर अपने लोगों के खिलाफ यहाँ पर इस स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर रही हैं। दूसरा क्वेश्चन, अब यहाँ पर ये जो पेगासस स्पाईवेयर है इसको कौन सी कंट्री ने बनाया, तो आपको ध्यान रखना है, आपसे वनडे एग्जाम भी पूछा जा सकता है, इसराइल ने बनाया। इसराइल का एक कंपनी है एन एस ओ ग्रुप, उसने यहाँ पर इस पेगासस स्पाईवेयर को बनाया है। अब ये स्पाईवेयर इतना खतरनाक क्यों है? तो यहाँ पर आपको देखना यह है कि ये स्पाईवेयर अगर यहाँ पर किसी व्यक्ति के फ़ोन में जाता है तो उस व्यक्ति के फ़ोन से बहुत सारी उसकी इन्फॉर्मेशन निकाली जा सकती है। अब दूसरा क्वेश्चन ये होगा, अब किसी व्यक्ति के फ़ोन में ये कैसे जाता है, तो मैं आपको समझाता हूँ। मान लो व्यक्ति ए ये है और व्यक्ति बी ये है। अब यहाँ पर ये बंदा ए चाहता है कि बी वाले की एक तरीके से जासूसी करना, तो ये क्या चाहेगा कि मैं क्या करूं, पेगासस स्पाईवेयर को एक तरीके से इंस्टॉल कर दूं किसके फ़ोन में, बी वाले के फ़ोन में। अब ये कैसे इंस्टॉल कर सकता है, तो उसका नंबर होना चाहिए, मतलब जो बी वाला का एक तरीके से मोबाइल है इसका नंबर ए वाले के पास होना चाहिए और ये ए वाला आराम से क्या कर सकता है, इसके फ़ोन में ए पेगासस स्पाईवेयर को इंस्टॉल कर सकता है और फिर उसके बाद यहाँ पर इसकी इन्फॉर्मेशन निकाल सकता है। अब आप कह सकते हो कैसे होगा एग्जैक्टली। अब जब ए वाले के पास बी का नंबर होगा तो वो क्या कर सकता है, एसएमएस के थ्रू एक लिंक भेज सकता है, व्हाट्सएप पे कॉल कर सकता है, I message कर सकता है या और भी तरीके हो सकते हैं। बट अभी के लिए यहाँ पर यही नोन तरीके हैं हमारे पास कि व्हाट्सएप पे कॉल की जा सकती है और एक तरीके से इसको लिंक भेजा जा सकता है। तो इसके थ्रू यहाँ पर आप कह सकते हो इसके फ़ोन में क्या होगा, ये पेगासस स्पाईवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। अब इंस्टॉल होने के बाद इसके फ़ोन से क्या-क्या इन्फॉर्मेशन निकाल सकता है, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर उसके एसएमएस को देखा जा सकता है, ईमेल्स को निकाला जा सकता है, photos and videos, contacts, record calls, WhatsApp chats, calendar, उसके जो माइक्रोफोन होगा उसको एक्टिवेट किया जा सकता है। मान लो कहीं वो मीटिंग में बैठा है तो उसके माइक को ऑन कर दो और उस जो भी बातें चल रही हैं वो सुनी जा सकती हैं। उसके कैमरे को एक्टिव किया जा सकता है, जीपीएस डेटा को ट्रैक किया जा सकता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इस स्पाईवेयर से निकाली जा सकती है। तो ये काफ़ी खतरनाक भी हो जाता है, इसी की वजह से यहाँ पर इसको लेकर काफ़ी बवाल चला है। तो इसके बारे में ध्यान रखना है। आज के टाइम पर ये जो स्पाईवेयर है ये अल्टीमेट लेवल पर पहुँच चुका है। देखो स्पाईवेयर बहुत पहले बनाया गया था। अब यहाँ पर क्या है ना, पहले क्या हुआ था कि इस स्पाईवेयर के लिए अगर मान लो किसी व्यक्ति के फ़ोन के अंदर ये डालना है तो उसको लिंक भेजा जाता था और वो व्यक्ति उस लिंक पर क्लिक करेगा तो, तो सही है, उसके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। लेकिन आज के टाइम पर ये स्पाईवेयर ज़ीरो क्लिक अटैक वाला हो चुका है, मतलब कि आज के टाइम पर उसके फ़ोन में लिंक नहीं भेजा जाएगा, सिर्फ उसका नंबर होना चाहिए, उसके व्हाट्सएप पे कॉल कर जाएगी या फिर उसके, उसके फ़ोन पर एक मिस कॉल मारी जाएगी और मिस कॉल मारने पर क्या होगा, ये स्पाईवेयर उसके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा, प्लस वो मिस कॉल वाला नंबर भी डिलीट हो जाएगा। ओके, तो इसके थ्रू यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ये होता है पेगासस स्पाईवेयर। ये मैंने आपको पूरा का पूरा डिकोड कर दिया है एग्जैक्टली यहाँ पर क्या है ये पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन। ओके, नाउ अब बढ़ते हैं आगे। और एक चीज़ और बता दूं, जो मैंने अभी आपको पिक्चर्स के थ्रू सब समझाया है, अगर नोट्स की फॉर्म में चाहिए यहाँ पर आपको लिखना वगैरह है कहीं पर, तो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में लिख भी सकते हो। सारी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी है। ये आर्टिकल आपका GS paper two plus GS paper three दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। पेगासस स्पाईवेयर क्या है, कौन सी कंट्री ने इसको बनाया है, इसको सेटअप किया गया था 2010 में, आज के टाइम पर क्या खतरनाक है इससे, तो ये सब मैंने यहाँ पर नोट्स की फॉर्म में भी प्रोवाइड करवा दिया है। एक चीज़ और मैं कवर कर दूँ, अब यहाँ पर देख पाओगे ये साइबर सिक्योरिटी को लेकर यहाँ पर काफ़ी मुद्दा उठ जाता है इसको। तो इंडिया बहुत सारे स्टेप्स उठाता है साइबर सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए, जैसे कि इंडिया का एक इनिशिएटिव है cyber Surakshit Bharat initiative, national cyber security coordination centre, cyber स्वच्छता केंद्र, तो ये सारे यहाँ पर इंडिया के पास इनिशिएटिव हैं। बट आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि इसको लेकर, पेगासस को लेकर काफ़ी हद तक इशू देखने को मिल रहा है और यहाँ पर ये आर्टिकल होता है इसी के साथ साथ समाप्त। उसके बाद एक नेक्स्ट आर्टिकल आता है, ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो ये बहुत ज़्यादा चर्चा में देखने को मिला है और रिगार्डिंग इसके क्वेश्चन बन सकता है डेफिनेटली। यहाँ पर देखो चर्चा हो रही है केन एनर्जी के बारे में। जो केन एनर्जी कंपनी है ये काफ़ी लंबे समय से न्यूज़ में है और इंडिया के साथ इस कंपनी का काफ़ी हद तक डिस्प्यूट चल रहा है। लेकिन अब क्या है, यहाँ पर जो केन एनर्जी है वो चाह रहा है कि जो इसका टैक्स डिस्प्यूट चला है भारत के साथ वो आज के टाइम पर थोड़ा सा रिड्यूस होता हुआ है, ख़त्म होता हुआ नजर आए। अब मैं आपको ये समझाता हूँ पूरा डिस्प्यूट क्या है थोड़े से टाइम में। तो देखो एक यूके बेस्ड कंपनी है, ये यूके की कंपनी है जिसका नाम है केन एनर्जी। ये यहाँ पर इंडिया के अंदर आई, इंडिया के अंदर काम कर रही थी, लेकिन इंडिया के साथ यहाँ पर क्या हुआ, टैक्स को लेकर बहुत सारे इसके साथ डिस्प्यूट हो गए। और वो डिस्प्यूट क्या थे, हम छोटा सा ओवरव्यू लेते हैं, तो यहाँ पर आप लोग इस पिक्चर के थ्रू चीज़ों को क्लियर कर पाओगे। देखो 2004 और 7 की बात है, यहाँ पर जो केन एनर्जी है इसने डिस्कवर किया ऑयल को राजस्थान के अंदर और एक तरीके से ये स्टॉक एक्सचेंज के अंदर कंपनी लिस्ट हो गई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ये लिस्ट हो गई कंपनी और आप कह सकते हो अब ये वर्क करने लगी भारत के अंदर। फिर दिसंबर 2011 के अंदर आप कह सकते हो इसने काफ़ी कुछ अचीव किया। अब जनवरी 2012 के अंदर होता है एक कमाल। जनवरी 2012 में आप कह सकते हो दो, साल 2012 की बात है, साल 2012 में क्या होता है, सरकार क्या कर देती है, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स को अनाउंस कर देती है। सरकार कहती है अब यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट होने वाला है टैक्स लॉस के अंदर। अब यहाँ पर क्या होगा, कंपनी से रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लिया जाएगा। क्वेश्चन यह है यह रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स क्या होता है, तो थोड़ा सा वेट करो मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। फिर होता है जनवरी चौदह आता है, चौदह जनवरी आती है तो टैक्स डेप्ट शुरू हो जाता है, यहाँ पर आप कह सकते हो इन्वेस्टिगेशन चालू हो जाती है। फिर उसके बाद आप कह सकते हो पंद्रह जनवरी जो केन एनर्जी होता है ये परेशान हो जाता है कि हमारे ऊपर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन लगा दिया है, ये काफ़ी हद तक हमारे ऊपर एक तरीके से आप कह सकते हो उधार चढ़ गया है, हमें बहुत पैसा देना पड़ेगा। तो केन एनर्जी पहुंच जाता है इंटरनेशनल लेवल पर परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में अपने केस की सुनवाई करने और वहाँ पर केस पहुँचता है 2018 तक वो केस चलता रहता है। फिर 2021 के अंदर आप कह सकते हो कि ये केस केन एनर्जी जीत जाता है। 2020 में भी यह मुद्दा देखने को मिला, केन एनर्जी जो है ये वाला केस जीत जाता है, इंडिया हार जाता है। इंडिया इनफैक्ट यहाँ पे उल्टा इंडिया को पे करना होता है ये अमाउंट। तो ये सब यहाँ पर मुद्दा हुआ था। लेकिन अभी यहाँ पर अभी भी ये थोड़ा सा इनकम्प्लीट है क्योंकि एक वर्ड हमें समझ में नहीं आया, वो है रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन, क्योंकि यही तो सारा मुद्दा है। तो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन एग्जैक्टली क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो मान लो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन कब लाया गया, साल 2012 में लाया गया। और जो केन एनर्जी कंपनी है ये कब आई थी, ये 2004 से 7 के बीच में ये लिस्ट हो चुकी थी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। अब यहाँ पर क्या हुआ, सरकार ने जब 2012 के अंदर ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन लेकर आए तो सरकार ने क्या बोला कि अब से जो ये कंपनीज हैं वो टैक्स पे करेंगी, वो टैक्स देंगी, ठीक है। तो बिल्कुल सही है, देखो लीगल बात है, हाँ टैक्स देंगे, चलो सही है। लेकिन यहाँ पर इस रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के अंदर कुछ अलग ही चीज़ थी। यहाँ पर क्या बोला गया, साल 2012 से टैक्स देंगी और फ्यूचर में भी यहाँ पर टैक्स देंगी कंपनी। कंपनी बोली ठीक है, लेकिन अब इसमें ट्विस्ट ये है कि जो टैक्स है ये वाला रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन, इसके अंदर जो कंपनी है वो पिछला टैक्स भी देगी। देखो साल 2012 से तो देगी, साल 2012 का भी देगी, इसके साथ पिछला पास्ट वाला टैक्स है वो भी पे करेगी। कंपनी कब आई थी? 2004 के अंदर आई थी मान लो, तो 2004 से 2012 तक का जो ये सफ़र यहाँ पर कंपनी ने बनाया है, इसके बीच में भी यहाँ पर जो टैक्स बना है वो सब टैक्स यहाँ पर पे करना है इस कंपनी को। तो यहाँ पर अब ये जो कंपनीज है ये काफ़ी हद तक गुस्सा हो गई। कंपनीज का कहना है चलो ये जो टैक्सेशन की बात है, करंट टैक्स की बात है, ये हम दे देंगे, कोई बात नहीं, आने वाले टाइम पर हम टैक्स पे कर देंगे, बट ये जो पिछला टैक्स है इसका क्या मतलब है, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही बात नहीं है। इसी को लेकर यहाँ पर यह मुद्दा पहुंचा परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में और यहाँ पर इंडिया ये केस हारा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन क्या है मैंने आपको बता दिया। एग्जैक्टली कंट्रीज़ क्या करती हैं, यहाँ पर टैक्स को पास करती हैं, सॉरी लॉस को पास करती हैं, लेकिन यहाँ पे पिछला टैक्स भी इंक्लूड किया जाता है। तो पिछला टैक्स इंक्लूड करने की वजह से यह मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहा और आप कह सकते हो अभी इसके लिए जो मानसून सेशन था वहाँ पर एक बिल भी पास हुआ जिसके अंदर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के अंदर एक और बदलाव किया गया। अब ये वाला हमारे पास रूल नहीं है, अब यहाँ पर हम लोग पिछला टैक्स नहीं लेंगे, ऐसा डिस्कशन हो चुका है। अब हम लोग सिर्फ करंट टैक्स लेंगे और जो है आगे का टैक्स होगा वो पे कर वो लेंगे बस, ठीक है, हमारी सरकार ये लेगी। तो आपको ध्यान रखना है एक बदलाव और भी हो चुका है। अब यहाँ पर क्या है, जो पिछला टैक्स यहाँ पर अगर किसी कंपनी का मान लो सरकार ने लिया होगा तो उसको वापस कर दिया जाएगा, ऐसा हमारी सरकार का पूरा का पूरा डिसीजन है और ये सब एक बिल के अंदर अमेंड हो चुका है। तो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के अंदर वापस से बदलाव हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी हमारी इमेज भी डाउन हो चुकी थी, ये केस भी हम लोग हार चुके थे इन सब चीज़ों की वजह से। नाउ ये हो गया पूरा मुद्दा। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा केन एनर्जी का पूरा मुद्दा। अब यहाँ पर ये केन एनर्जी चाहता है अपने डिस्प्यूट को सेटल करना भारत के साथ, और यहाँ पे साथ ही साथ जो केन एनर्जी है वो यहाँ पर चाह रहा है, यह प्लान कर रहा है कि लगभग 700 मिलियन डॉलर ये रिटर्न करेगा अपने शेयर होल्डर्स को, डिविडेंड की फॉर्म में, बायबैक की फॉर्म में और भी बहुत सारी चीज़ों की फॉर्म में यहाँ पर ये पैसा रिटर्न करेगा बहुत सारे अपने शेयर होल्डर्स वगैरह को। साथ ही साथ केन एनर्जी का कहना यह है कि ये अपनी एक अच्छी पोजीशन मेंटेन करना चाहते हैं क्योंकि ग्रोथ अच्छी हुई है भारत के अंदर और अपना फोकस यही रखने वाले हैं वापस से, इसी वजह से अपने डिस्प्यूट्स को सेटल कर रहे हैं भारत के साथ। ओके, आई होप आपको ये पूरा का पूरा डिस्प्यूट क्लियर हो गया है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नाउ ये है नेक्स्ट आर्टिकल जिसमें चर्चा हो रही है आरएसएस जो विंग है वो आज के टाइम पर मांग कर रहा है गारंटीड क्रॉप प्राइसेस की। अब यहाँ पर क्या मुद्दा है, देखो मुद्दा यह है कि जो आरएसएस एफिलेटेड बहुत सारे फार्मर्स हैं उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि वो एक धरना रखने वाले हैं 500 डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है, 500 डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो ये धरना करा जाएगा और डिमांड ये करी जा रही है कुछ लॉज ऐसे लेकर आए जाएं जिससे फार्मर्स को अपने रेम्यूनरेटिव प्राइसेस मिलते रहें, फार्मर्स को गारंटीड क्रॉप प्राइस मिले according to agro climatic zones, यानी कि जो भी एक तरीके से क्लाइमेट बेसिस पर जो भी एग्रीकल्चर हो रहा है उसके बेसिस पर फार्मर्स को पैसा अच्छा मिलता रहे, इस चीज़ की गारंटी यहाँ पर प्रोवाइड करवाएं गवर्नमेंट। इस चीज़ को लेकर एक धरना होने वाला है, तो इसी को लेकर यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर कवरेज मिला। यहाँ पर इस आर्टिकल में बोला गया जो आज के टाइम पर आपका हो गया। दूसरा क्वेश्चन ये है कि देखो यार ये क्यों धरना कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ये रेमुनरेटिव प्राइस मांग रहे हैं कि इनको एक गारंटी क्रॉप प्राइस चाहिए। तो आप कहोगे एमएसपी भी तो है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे तो रही है सरकार। तो यहाँ पर इनके द्वारा कहना यह है जो आज के टाइम पर करेंटली मिनिमम सपोर्ट प्राइस का सिस्टम है ना, ये फार्मर्स के लिए है तो, लेकिन बहुत कम फार्मर्स के, लगभग दो राज्यों के अंदर ये एमएसपी काम कर रहा है, वो है पंजाब और हरियाणा, और वहाँ पर भी थोड़े ही फार्मर्स को इसके बेनिफिट मिल रहे हैं, अदरवाइज़ एमएसपी का कोई इतना फ़ायदा नहीं है। इसी वजह से जो अदर स्टेट्स वाले लोग हैं उनकी मांग यह है कि यहाँ पर उन लोगों को भी एक तरीके से गारंटीड क्रॉप प्राइस मिलना चाहिए। इसके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, बार बार इसको दोहराया गया। नाउ अब आप कहोगे यहाँ पर आर्टिकल में क्या एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो ये आर्टिकल आपका GS paper three agriculture perspective से इंपॉर्टेंट है, थंबनेल इसी के बेसिस पर है। नाउ अब हम बात करेंगे यहाँ पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है, क्योंकि इसके रिगार्डिंग पहले भी क्वेश्चन बने हैं। तो एमएसपी आर्टिकल आपका GS paper two plus GS paper three दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देखो एमएसपी क्या होता है, एक मिनिमम प्राइस होता है, यानी कि सरकार क्या करती है, एक थोड़ा सा एक छोटा सा अमाउंट यहाँ पर फार्मर्स को देती है, जिससे फार्मर्स को एक सिक्योरिटी मिल जाती है कि हमने फसल उगाई है तो इसका हमें इतना प्राइस तो मिलेगा ही मिलेगा, हम घाटे में नहीं जाएंगे। ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। तो फार्मर्स के लिए थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है, इसी वजह से इसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस बोला गया है। सरकार फार्मर से खरीद के फिर उसके बाद आप कह सकते हो जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसके अंदर सामान आता है, फिर उसके बाद आपके घर में जो राशन आता है, एक तरीके से राशन लेने भी जाते हैं बहुत सारे लोग, ठीक है, तो उस राशन के थ्रू यहाँ पे सरकार प्रोवाइड करवाती है लोगों को बहुत ज़्यादा सस्ते दामों में, ये आपको मालूम होगा। नाउ अब यहाँ पर जो एमएसपी है ये बहुत सारी क्रॉप्स के लिए दी जाती है, आपको ध्यान देना है। अभी मैं आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ क्लियर करूंगा जो कि प्रीलिम्स में पूछी जा सकती है। उसके बाद यहाँ पर commission for agriculture cost and price के बारे में बात करेंगे। जो ये एमएसपी है ना, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, इसकी रिकमेंडेशन किसने दी थी, इसका आइडिया यहाँ पर कौन लेकर आया था, वो था commission for agriculture cost and price. इन्होंने यहाँ पर रिकमेंडेशन दिया कि एमएसपी होना चाहिए। लगभग तेईस क्रॉप के लिए यहाँ पर ये एमएसपी लेकर आए, और तेईस क्रॉप वो कौन कौन सी हैं, मतलब कि उसके बेसिस पर मैं अभी आके आपको बताऊंगा। बट उससे पहले ये जान लो जो ये सी ए सी पी है, मतलब commission for agriculture cost and price है, ये ministry of agriculture and farmer welfare के साथ मिलकर काम करता है। उसके बाद ये काम करने, मतलब एक तरीके से ये बॉडी एग्जिस्टेंस में आई थी जनवरी 1965 में। एक एडवाइजरी बॉडी है जो कि यहाँ पर आप कह सकते हो रिकमेंडेशन देती है गवर्नमेंट को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कौन कौन सी क्रॉप्स हैं जिन पर एमएसपी दिया गया, तो आपको ध्यान रखना है। सीरियल्स हो गए बहुत सारे, जैसे गेहूँ, चावल, सॉरी जोअर, ठीक है, ये सारे हो गए। पैडी, वीट, बार्ले, जोवर, बाजरा, मेज़, रागी, इन ये सात सीरियल्स हो गए। प्लस पल्सेस हैं, उन पर एमएसपी यहाँ पर अनाउंस किया गया, जो ग्राम, अरहर, दूर, और उसके बाद मूंग दाल हो गई, उड़द, लेंटिल, उसके बाद ऑयल सीड्स हो गए बहुत सारे, groundnut, rape seed, mustard seed, soybean, sunflower seed, तो इन सब के ऊपर भी यहाँ पर एमएसपी डाला गया। प्लस कमर्शियल क्रॉप्स हो गए, raw cotton, raw jute, copra, sugar cane के लिए यहाँ पर फेयर और रेमुनरेटिव प्राइस को दिया गया। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ये इन सब चीज़ें लगभग तेईस क्रॉप्स हैं जिनके ऊपर एमएसपी को अनाउंस किया गया था, और आप कह सकते हो इसके रिगार्डिंग डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकता है। अब यहाँ पर आर्टिकल के अंदर सिर्फ एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी, वो थी एमएसपी। अभी आने वाले टाइम पर ये आर्टिकल वापस से चर्चा में आ सकता है, क्योंकि अब यहाँ पर आप कह सकते हो एक धरना देखने को मिलेगा जो कि ये मांग कर रहे हैं बाकी सारे लोगों के लिए भी एक तरीके से गारंटीड क्रॉप प्राइस मिलना चाहिए।
उसके बाद बात करेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। एक आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा, चर्चा हो रही है आज के टाइम पर डेटा प्रोटेक्शन बिल को लेकर। बहुत पहले बात हुई थी साल 2019 के अंदर जो ये डेटा प्रोटेक्शन बिल लाया गया था। आज के टाइम तक इसके ऊपर डिले पे डिले होता जा रहा है, तो यहाँ पर आप उसी को लेकर ये चर्चा देखने को मिलेगी, ठीक है। अभी वापस से आप कह सकते हो ये कंसल्टेशन के लिए रीओपन हो चुका है, उसके बारे में यहाँ पर चीज़ें मेंशन करी गई हैं जो कि हमारे लिए खास इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो है डेटा प्रोटेक्शन बिल, ये एग्जैक्टली क्या है और यहाँ पर कैसे काम करता है, किस लिए काम करता है, इसको जानना ज़रूरी है। जो ये पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल है 2019 वाला, यह आर्टिकल आपका GS paper two plus GS paper three दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जब आप UPSC का सिलेबस देखोगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, government policies and intervention, cyber security, IT and computer, तो यहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर राइट टू प्राइवेसी वाले जजमेंट को मेंटेन किया। आपको मालूम होगा एक केस हुआ था 2017 के अंदर, वो था K S Puttaswamy versus Union of India. वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला जो राइट टू प्राइवेसी है, लोगों की जो प्राइवेसी है वो एक फंडामेंटल राइट है, एक लैंडमार्क डिसीजन था ये। ओके, अब यहाँ पर इसी चीज़ को मेंटेन करते हुए ये डेटा प्रोटेक्शन बिल लाया गया। अब कमेटी बनी, कमेटी यहाँ पर एक तरीके से पूरा आप कह सकते हो data protection, personal data protection bill 2018 को यहाँ पे फॉर्म के फॉर्म किया इन्होंने। फिर 2019 के अंदर पार्लियामेंट अगेन यहाँ पर इन्होंने वापस से इस बिल को रिवाइज़ किया और आप कह सकते हो कि इस बिल को रिवाइज़ करने के बाद इस बिल का नाम बदल दिया गया, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 यहाँ पर इसका नाम रख दिया गया। इस बिल का मेन काम क्या है कि जो लोग हैं, लोगों की जो प्राइवेसी है उसको एक तरीके से प्रोटेक्शन दी जा सके। तो यहाँ पर इसी के लिए यहाँ पर ये एस्टेब्लिश करेंगे एक data protection authority of India, जो कि यहाँ पर ये काम करेगी। जो भी पर्सनल डेटा होगा लोगों का, जो इंडिविजुअल का पर्सनल डेटा है, उसको प्रोटेक्शन यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, नाउ यहाँ पर आप कह सकते हो कंसर्न क्या है, मतलब कुछ चिंता वाली बात भी यहाँ पर इस बिल से रिगार्डिंग। वो चिंता वाली बात यह है, एक तरफ आप यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो पर्सनल डेटा है इंडियंस का वो प्रोटेक्ट हो रहा है, लोगों का डेटा यहाँ पर प्रोटेक्शन में आ रहा है, लेकिन दूसरी तरफ गवर्नमेंट यहाँ पर क्या कर सकती है, इस पूरे के पूरे सेंसिटिव पर्सनल डेटा को प्रोसेस कर सकती है, जब जब उनको ज़रूरत होगी तब तक यहाँ पर ये डेटा को निकाल सकती है। तो ये एक कंसर्न वाली बात हम लोग को देखने को मिल जाएगी। तो उसी को लेकर इस डेटा प्रोटेक्शन बिल को लेकर यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी हद तक चर्चा हो रही है कि जो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी है ये आज के टाइम पर ही पूरा का पूरा एक तरीके से कंट्रोवर्शियल जो ये बिल है पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, इसको लेकर एक तरीके से मीटिंग बुलाई गई है सितंबर 15 एंड 16 में। तब यहाँ पर फाइनल किया जाएगा इस पूरी की पूरी लंबी सी रिपोर्ट को, ठीक है। मतलब यह बिल वापस से न्यूज़ में आने वाला है। फिर अभी यहाँ पर एक रिपोर्ट तैयार करी जा रही है और इस रिपोर्ट को फाइनल किया जाएगा सोलह सितंबर से, सॉरी पंद्रह और सोलह सितंबर के बीच में। तो उसके बारे में यहाँ पर आर्टिकल के अंदर बताया गया है। नाउ बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पर आप देख पाओगे पेज नंबर नाइन पर एक आर्टिकल है जो कि खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसी वजह से मैं यहाँ पर इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। अभी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ अफगानिस्तान के अंदर क्या क्राइसिस चल रहे हैं, सभी लोगों को मालूम है, रेगुलर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। आगे आज एक और आर्टिकल आपको वर्ल्ड पेज पर देखने को मिलेगा इसी के रिगार्डिंग, फिर उसके बाद एडिटोरियल सेशन पर देखने को मिलेगा। वहाँ पर मैं आपको छोटा छोटा ओवरव्यू देता रहूँगा। बट अभी इस आर्टिकल में चर्चा हो रही है वेडनेसडे में, यानी आज के दिन जो रशियन सेक्रेटरी हैं, Russian secretary of the security council general Nikolai Patrushev, और ये मतलब मीटिंग करेंगे हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ, और साथ ही साथ आप कह सकते हो जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल साहब, इनके साथ मीटिंग होगी, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ इनके साथ मीटिंग होगी। तो यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो रशियन सेक्रेटरी आकर हमारे लोगों के साथ आज मीटिंग करेंगे, और मीटिंग के अंदर क्या डिस्कशन होगा इस अफगानिस्तान क्राइसिस के बारे में, जो कि यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर खास आर्टिकल कुछ इतना नहीं है, मीटिंग के बाद हम लोग डिस्कस करेंगे मीटिंग के अंदर क्या क्या बातचीत हुई है। ओके, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट करना बेकार है। नाउ अब आते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट पेज आता है, यहाँ पर आर्टिकल में चर्चा हो रही है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक तरीके से फोकस किया है प्राइवेट सेक्टर के ऊपर। प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पे अर्ज किया है कि आप लोग क्या करो, जो एक तरीके से गवर्नमेंट स्कूल्स है उनकी क्वालिटी को इम्प्रूव करो, उसमें प्राइवेट सेक्टर एक महत्वपूर्ण रोल प्ले कर सकता है। वो क्या है आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पर आगे आना है, ऐसा हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला कि यहाँ पर आप कह सकते हो वो कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है और कॉन्ट्रीब्यूट करना भी चाहिए, जिससे कि क्या हो हमारे गवर्नमेंट स्कूल का एजुकेशन जो है वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो, इसमें प्राइवेट सेक्टर मिलकर काम कर सकता है और इससे काफ़ी कुछ बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा। ये सारी बातें बोली गई हमारे पीएम के द्वारा कल के दिन, जब ये एक पोर्टल लॉन्च कर रहे थे, और यहाँ पर उसमें यहाँ पर इन्होंने ही बोला कि जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, एक तरीके से प्राइवेट सेक्टर है वो सॉरी प्राइवेट सेक्टर है वो कोऑर्डिनेट करेगा, कॉन्ट्रीब्यूट करेगा गवर्नमेंट स्कूल के अंदर। उसके बाद आप कह सकते हो यहाँ पर ए, आप कह सकते हो जो इनाग्रेशन था उसको एक तरीके से एड्रेस करते हुए बहुत सारी चीज़ें बोली इन्होंने, बहुत सारे टीचर्स को प्रेज़ किया, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत सारे टीचर जो कि बहुत लंबे समय से ऑफलाइन पढ़ा रहे थे वो अचानक से ऑनलाइन के अंदर आए, जैसे तैसे उन्होंने पढ़ाना शुरू किया। कोविड क्राइसिस के अंदर बहुत प्रॉब्लम्स फेस करी हैं सभी लोगों ने, टीचर्स ने भी प्लस बच्चों ने भी ये फेस प्रॉब्लम्स देखने को मिली हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमारे प्राइम मिनिस्टर ने प्रेज़ किया हमारे टीचर्स को, इसको लेकर यहाँ पर आर्टिकल दिया गया। देन उसके बाद ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उन्होंने और भी काफ़ी कुछ मुद्दा रखा, जैसे कि उन्होंने बोला कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है जिसको अनाउंस किया गया था पिछले साल, तो इसको इम्प्लीमेंट करने के साथ साथ यहाँ पर हज़ार सॉरी दस हज़ार वर्ड की डिक्शनरी दिया जाएगा इंडियन साइन लैंग्वेज के थ्रू। मतलब कि उस डिक्शनरी के अंदर साइन लैंग्वेज होंगे, मतलब ऐसे साइन, मतलब हाथ से बने हुए साइन होंगे, जिससे क्या होगा यहाँ पर एक तरीके से जो बोल नहीं पा रहे हैं वो एक तरीके से यहाँ पर साइन से समझ पाएंगे बातों को। उसके साथ आप कह सकते हो जो विजुअली चैलेंज पीपल्स हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर हेल्प मिलेगी। मतलब जो एक तरीके से डिसेबल बच्चे हैं उनको भी पूरी तरह से यहाँ पर आप कह सकते हो यहाँ पर बहुत सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाने की बात की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर टॉकिंग बुक को भी लॉन्च किया जाएगा, मतलब जो बच्चे देख नहीं पाते हैं उनके लिए टॉकिंग बुक होगी, ठीक है, तो बातचीत करके यहाँ पर उनको सिखाया जाएगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो कि लाई जा रही हैं। उसके बाद आप कह सकते हो यहाँ पर एक टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम भी यहाँ पर प्रोवाइड करवाने की बात की गई है।
और यहाँ पर आप कह सकते हो बोला यह गया जो प्राइवेट डोनर्स हैं, मतलब private donors, corporate social responsibility contributor, ये सब क्या कर सकते हैं, इस इनिशिएटिव का पार्ट बन सकते हैं और इसको आगे भी बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर का यही एक बहुत बड़ा रोल हो सकता है, ये गवर्नमेंट स्कूल के अंदर इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और यहाँ पर इनका भी एक महत्वपूर्ण रोल प्ले किया जा सकता है। उसको लेकर यहाँ पर आर्टिकल के अंदर बताया गया कि यहाँ पर वो हेल्प करेंगे ताकि जो गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जो क्वालिटी है उसको ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रूव किया जा सके। ओके, तो यहाँ पर एक छोटा सा ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक पोर्टल के बारे में चर्चा हो रही है जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे, विद्यांजलि 2.0 पोर्टल, जो कि यहाँ पर क्या करेगा, जो प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन है उसको सपोर्ट करेगा। प्राइवेट सेक्टर वाले जो पार्टिसिपेट लोग कर सकते हैं, बहुत सारे रिटायर्ड टीचर्स होंगे या बहुत सारे एन आर आई जो भी होंगे, रिटायर्ड लोग होंगे, या फिर वो सब यहाँ पर एक तरीके से स्कूल्स के अंदर आप कह सकते हो कि आ, मतलब फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो उसके बारे में यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। नाउ इसके बराबर में आप लोगों को एक अगला आर्टिकल दिख रहा होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक सर्वे हुआ है, सर्वे के अंदर पता चला कि कैटास्ट्रॉफिक इम्पैक्ट पड़ा है स्कूल क्लोजर का। कैटास्ट्रॉफिक मतलब एक डिजास्ट्रस, यानी कि एक पूरी तरीके से बर्बादी वाला इम्पैक्ट पड़ा है जैसे जैसे यहाँ पर स्कूल बंद होते हुए नजर आए। कोविड पैंडमिक की वजह से स्कूल बंद हुए, उसकी वजह से पता यह चला कि बहुत सारे बच्चों ने अपनी पढ़ाई बिल्कुल तरीके से रोक दी है। 37% जो रूरल चिल्ड्रन हैं, गाँव में रहने वाले लोग हैं, 37% जो बच्चे हैं उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी तरह से रोक दी है, ऐसा यहाँ पर पता चला है सर्वे के दौरान। और यहाँ पर बहुत सारे और भी एक तरीके से रूरल की बात ना करें, अर्बन सेक्टर के अंदर भी बहुत सारे बच्चों ने अपनी पढ़ाई को रोका है, ये बताया गया। इसके पीछे के कई कारण हैं, कई कारण के अंदर एक कारण ये हो गया कि लोग जो है उनके पास स्मार्टफोन्स नहीं है, ऑनलाइन एजुकेशन में आने से काफ़ी हद तक परेशानी हो रही है और एग्जैक्टली आप कह सकते हो कि काफ़ी हद तक पॉवर्टी सेक्टर के अंदर बहुत सारे लोग आते हैं तो वो लोग स्मार्टफोन को अफोर्ड भी नहीं कर सकते, या फिर स्मार्टफोन है घर में तो किसी बड़े के पास है, दूसरे के पास, छोटे बच्चे के पास आ नहीं पा रहा है। तो ये सारी चीज़ प्रॉब्लम्स हम लोगों को देखने को मिली हैं इस कोविड क्राइसिस के दौरान। इस रिपोर्ट में कवर किया गया लगभग आप कह सकते हो तेरह सौ बासठ सैंपल्स लिए गए अलग अलग हाउस होल्ड से। पंद्रह राज्यों को यहाँ पे कवर किया गया जिसमें असम, बिहार, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, यहाँ के जो भी रूरल सेक्टर है, जो गाँव वाले सेक्टर हैं, वहाँ से यहाँ पर डेटा लिया गया, जिसमें पता ये चला 37% जो बच्चे हैं उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी तरह से ख़त्म कर दी है, पूरी तरह से रोक दी है स्कूल बंद होने के कारण। तो ये चीज़ें यहाँ पर हम लोग को देखने को मिली हैं। तो ये आप एज एग्जाम्पल इस्तेमाल कर सकते हो जब भी कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट के बारे में चर्चा होगी तो यहाँ पर एज एग्जाम्पल आप लोग इसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो यहाँ पर इसके बारे में एक छोटा सा आइडिया डेफिनेटली रखना है। उसके बाद एक आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, जो हमारे पीयूष गोयल साहब हैं वो एक तरीके से शेरपा हैं जी ट्वेंटी समिट के लिए। अब ये क्या है, तो इस आर्टिकल में बताया गया जो गवर्नमेंट है, हमारी सरकार ने अपॉइंट किया है union minister for commerce and industry को, जो कि हैं पीयूष गोयल साहब, as a Sherpa for G twenty meet. जो जी ट्वेंटी की मीटिंग है, ठीक है, उसके लिए शेरपा के तौर पर यहाँ पर इनको मीट किया गया। शेरपा मतलब एक तरीके से कोई भी सिविल सर्वेंट या डिप्लोमेंट आप कह सकते हो जो कि किसी समिट या कॉन्फ्रेंस के अंदर जाता है, उसके एक तरीके से पूरे के वर्क को अंडरटेक करता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इसी को लेकर यहाँ पर बोला जाता है इस शेरपा को।
ओके, नाउ आप कह सकते हो यहाँ पर जो नेक्स्ट समिट है वो होने वाली है अक्टूबर में रोम के अंदर। तो उस समिट के अंदर आप कह सकते हो जो सारी चीज़ें अंडरटेक करेंगे वो हमारे ये एक तरीके से यूनियन मिनिस्टर फॉर कॉमर्स होने वाले हैं, पीयूष गोयल साहब होने वाले हैं। तो इनको चूज़ किया गया है हमारी सरकार के द्वारा। तो ये है यहाँ पर चीज़। लेकिन अब एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको ये जी ट्वेंटी वर्ड दिख रहा है, जी ट्वेंटी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो मैं आपको बहुत यहाँ पर अच्छे से बताने वाला हूँ जी ट्वेंटी एग्जैक्टली क्या है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जी ट्वेंटी है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज, बीस कंट्रीज यहाँ पे आती हैं जी ट्वेंटी के अंदर। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ इसी प्रकार से एक ग्रुप है जी सेवन, दूसरा ग्रुप है जी एट और तीसरा ग्रुप है जी ट्वेंटी। तो जी सेवन के अंदर आपको मतलब सात कंट्री देखने को मिलेंगी, एट के अंदर आठ कंट्री देखने को मिलेंगी। अब ये जो जी एट है वो ग्रुप खत्म हो चुका है, अब सिर्फ जी सेवन और जी ट्वेंटी एग्जिट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ क्या है मुद्दा। तो यहाँ पे जी सेवन के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज है, Germany, UK, France, Canada, US, Italy और जापान। आप लोग यहाँ पर कैसे याद रख सकते हो, जूस जीएफ करके, ठीक है, जूस जीएफ या जूस विद जीएफ करके याद रख सकते हो, ठीक है। जापान हो गया, यूके हो गया, इंडिया हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पर कनाडा हो गया, इंग्लैंड, ये ई से इंग्लैंड है, मतलब आप कह सकते हो इसको यूके करके याद रख सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर जी से जर्मनी हो गया, एफ से फ्रांस हो गया, तो जूस विद जीएफ करके यहाँ पे याद रख सकते हो, जी सेवन कंट्रीज़ हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख पाओगे जी एट कंट्रीज जो हुआ करती थी उसके अंदर ये सातों कंट्री तो हुआ करती थी, प्लस यहाँ पर रशिया भी हुआ करता था, ठीक है। आठवीं कंट्री कौन सी थी, वो थी रशिया। तो ये आठ मिलाकर ये पहले जी एट बोला जाता था, लेकिन रशिया को निकाल दिया। क्यों? रशिया ने 2014 में क्या करा, यूक्रेन को हथियाया, ठीक है। यूक्रेन में एक तरीके से मेमोरेंडम वगैरह करवा के यूक्रेन को हथियाया और यूक्रेन को हथियाने की वजह से यहाँ पर इसको जी सेवन से निकाल दिया गया, सॉरी जी एट से निकाल दिया गया। जब जी एट से निकला तो ये जी सेवन बन गया, तो इसके बारे में ध्यान रखना। यूक्रेन वाला इशू एक बार यहाँ पे प्रीलिम्स में पूछा गया है और मेंस, मेंस में भी यहाँ पर UPSC ने पूछा है, तो यहाँ पर ये भी ध्यान रखना। उसके बाद जी ट्वेंटी के अंदर कितनी कंट्रीज आती हैं, तो जी ट्वेंटी के अंदर जी सेवन वाली सारी कंट्रीज आती हैं, प्लस रशिया भी आता है, प्लस उसके बाद यहाँ पर इंडिया भी इसके अंदर देखने को मिलेगा, यानी और बाकी सारी कंट्रीज आपको ये भी देखने को मिल जाती हैं। ओके, यहाँ पे बारह कंट्रीज ये हो गई, प्लस आठ कंट्रीज ये हो गई, ये सब मिलाकर ये जी ट्वेंटी कंट्रीज होती हैं, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर ये जी सेवन हो गया, रशिया भी हो गया, plus Turkey, European Union, Argentina, Brazil, South Korea, Mexico, China, Indonesia, Saudi Arabia, Australia, India, South Africa, ये सब मिलाकर जी ट्वेंटी बन जाते हैं। तो ये ग्रुप ऑफ कंट्रीज है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर आर्टिकल बन सकता है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ज़बरदस्त आर्टिकल है। मैंने पिछले कुछ दिन पहले डेली करंट अफेयर वाले वीडियो में भी डिस्कशन किया था। बाय द वे आप लोग डेली करंट अफेयर वाला वीडियो ज़रूर देखा करो, मैं आप लोगों से ज़रूर बोलूँगा, फोर्स करूँगा एग्जैक्टली। तो यहाँ पर आ, क्योंकि उस वीडियो के अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं डेली बेसिस पर डिस्कस करता हूँ, वो वीडियो भी चालीस से पैंतालीस मिनट का होता है। तो अगर आप लोगों ने द हिंदू का video plus daily current affair का वीडियो देख लिया तो आपको करंट अफेयर के लिए कोई टेंशन नहीं लेना, UPSC और स्टेट पीएससी के लिए खासकर, क्योंकि सारे डिटेल करंट अफेयर वो मैं यहाँ पर इन दोनों वीडियो के अंदर डिस्कस कर लेता हूँ। जो द हिंदू के अंदर कवर नहीं होते, जो एक तरीके से इंपॉर्टेंट आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आ गया, पीआईबी में है, एयर न्यूज़ में है, डाउन टू अर्थ में है, वो सब मैं वहाँ पर डिस्कस करता हूँ, जो एक तरीके से कौन से वाले डेली करंट अफेयर वाले वीडियो में। ओके, नाउ अब यहाँ पर जो आर्टिकल है ये बात करता है 21.02 लाख अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स रजिस्टर कर चुके हैं ई श्रम पोर्टल के ऊपर। आपको मालूम होगा ई श्रम पोर्टल को अभी लॉन्च किया गया, 26 अगस्त को इसको लॉन्च किया गया था। यहाँ पे बोला गया जो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर हैं इनको रजिस्टर किया जाएगा इस पोर्टल पे, इस वेबसाइट पे, और उन अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर को फ़ायदे प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो ये मुद्दा क्या है इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर थ्री पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर थ्री के अंदर आप टॉपिक देखोगे तो एम्प्लॉयमेंट आएगा, इश्यूज रिलेटेड टू डेवलपमेंट आएगा, ये सारी चीज़ें आएंगी। तो न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में ministry of labour and employment ने ई श्रम पोर्टल को लॉन्च किया है। अब यहाँ पर ई श्रम पोर्टल के बारे में डिस्कस करेंगे तो इस पोर्टल का मेन मकसद है कि लगभग 38 करोड़, मतलब 38 करोड़ जो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर हैं, अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर कौन-कौन से हैं, जैसे कोई कंस्ट्रक्शन लेबरर हो गए जो कि मजदूरी कर रहे हैं, माइग्रेंट वर्कर हो गए, गलियों में अपना ठेला लगा रहे हैं, ठीक है, डोमेस्टिक वर्कर्स हो गए, तो जितने भी ये वर्कर हैं अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर, वर्कर में बहुत सारे वर्कर आते हैं, ठीक है। अब 38 करोड़ वर्कर को यहाँ पर इस पोर्टल पर रजिस्टर किया जाएगा और इन वर्कर को कुछ ना कुछ फ़ायदा प्रोवाइड किया जाएगा। वो फ़ायदा क्या होगा मैं भी आपको बताऊंगा। जब यहाँ पर ये वर्कर रजिस्टर करे जाएंगे इस पोर्टल के ऊपर तो इनको एक तरीके से अपना 12 डिजिट का एक यूनिक नंबर मिल जाएगा ई श्रम कार्ड के तौर पर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, जब वर्कर रजिस्टर कर लेगा ई श्रम पोर्टल के ऊपर तो मान लो उसका कोई एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट होने के बाद यहाँ पर आप कह सकते हो काफ़ी दिक्कत होगी, ऑब्वियसली बात है, परेशानी हो रही है एक तरीके से, वही मजदूर आदमी जो कि घर का खर्चा चला रहा है, अब उसका एक्सीडेंट हो चुका है। तो यहाँ पर अगर वो इस पोर्टल पर रजिस्टर होगा तो वो एलिजिबल होगा, उसको 2 लाख रुपए प्रोवाइड करवाए जाएंगे अगर उस व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो, ठीक है। डेथ हो जाती है तो उसके परिवार वालों को 2 लाख रुपए मिलेंगे। प्लस अगर यहाँ पर एक्सीडेंट हुआ है, कोई परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है, मतलब कोई, कोई मतलब शरीर में कोई अंग काम करना बंद कर दिया है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो उस व्यक्ति को 1 लाख रुपए मिलेंगे। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, आपको ध्यान रखना है। सॉरी, यहाँ पर मैंने एक चीज़ गलत बता दी है, 2 लाख रुपए दिए, 2 लाख रुपए दिए जाएंगे किसके, मतलब किसी व्यक्ति की डेथ हुई है, मतलब अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर की अगर डेथ हो गई है या फिर वो परमानेंटली डिसेबल हो चुका है तो उसको 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। अगर वो पार्शियली डिसेबल हुआ है, मतलब कि ऐसा डिसेबल हुआ है कि आने वाले टाइम पर सही हो जाएगा, हाथ टूट टूटा है तो हाथ टूटा है मतलब थोड़े टाइम पर सही हो जाएगा, तो क्या है उसको 1 लाख रुपए प्रोवाइड किया जाएगा। तो मतलब जो वर्कर्स हैं उनको यहाँ पर फ़ायदा प्रोवाइड करवाने की कोशिश की है, जहाँ कुछ नहीं तो वहाँ इतना सही, ये चीज़ें यहाँ पर हम लोग को देखने को मिल रही हैं। अब बैकग्राउंड क्या था इसका, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसका मुद्दा उठाया था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखो सबके लिए काम हो रहा है, अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के लिए काम नहीं हो रहा है, तो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को भी फायदे मिलने चाहिए गवर्नमेंट स्कीम्स के अंडर में। तो अब यहाँ पर ई श्रम पोर्टल को लॉन्च किया गया और इसको इंप्लीमेंट कौन कर रहा है, तो जो गवर्नमेंट इन स्टेट्स है, यूनियन टेरिटरीज है, वो सब मिलकर इसको इंप्लीमेंट करेंगी। जितने भी अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स होंगे उनको यहाँ पर रजिस्टर किया जाएगा इस पोर्टल के ऊपर। अभी यहाँ पर यही आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे वर्कर्स को, लगभग इक्कीस लाख वर्कर्स को रजिस्टर कर लिया गया है। टारगेट है हमारा अड़तीस करोड़ वर्कर्स का। ओके, अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर भारत के अंदर अलग अलग कैटेगरीज के अंदर पाए जाते हैं कि बहुत मतलब नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट के बेसिस पर बहुत सारे लेबरर्स हो गए, मजदूर आदमी हो गए जो कि यहाँ पर घर का कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो वहाँ पे मजदूरी कर रहे हैं, माइग्रेंट वर्कर्स हो गए, या फिर कोई बहुत सारे लोग गटर साफ करने वाले भी होते हैं, सामान ढोने वाले लोग होते हैं, सबको कवर किया जाएगा, सबको, यानी कि बहुत सारे लोग सामान चढ़ाने वाले होते हैं, गाड़ी के अंदर उतारने वाले होते हैं, सबको यहाँ पर कवर करने की बात की गई है। ओके, तो ये है मुद्दा, I hope आपको ये क्लियर हो चुका होगा, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है।
उसके बाद बराबर में एक आर्टिकल देखने को मिलेगा, ये बात करता है एयर क्वालिटी इंप्रूव हुई है साल 2020 के अंदर, ऐसे हमारा ये एनवायरनमेंट मिनिस्टर का कहना है। तो जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, इनका कहना यहाँ पर है ट्यूसडे में एक तरीके से बहुत सारे एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है जिसमें पता ये चला है कि बहुत सारे शहर बढ़ चुके हैं जहाँ पर एयर क्वालिटी इंप्रूव हुआ है। देखो 2018 के अंदर लगभग ऐसे 86 सिटीज़ थी, 86 शहर थे जहाँ पर एयर क्वालिटी अच्छी थी, लेकिन अभी 2020 का जो डेटा आया इसमें ये पता चला 104 शहर हो चुके हैं जहां पर एयर क्वालिटी इंप्रूव हुई है। इसके पीछे का रीज़न है लॉकडाउन। लॉकडाउन की वजह से टेम्प्रेरी बेसिस पर एयर क्वालिटी थोड़ा सा यहां पर इंप्रूव होती हुई नजर आई है, ये हम लोग को पता चला। उसके साथ साथ आज के टाइम पर आपको मालूम होगा न्यू दिल्ली हो गया और भी बहुत सारे यहाँ पर स्टेट्स हो गए जो कि आज के टाइम पर स्मॉग टावर को लगा रहे हैं। स्मॉग टावर अभी न्यू दिल्ली के अंदर इनॉग्रेट किया गया, उद्घाटन किया गया, आपको मालूम होगा मैंने डिटेल में डिस्कस डिस्कशन किया था स्मॉग टावर के बारे में, टेलीग्राम पर इसके बारे में नोट्स भी सारे पढ़े होंगे। ये स्मॉग टावर है, इसमें क्या होगा, ऊपर से हवा जाएगी, ऊपर से गंदी हवा जाएगी और नीचे जो फिल्टर्स लगे हैं यहाँ से साफ हवा निकल कर आएगी। लगभग एक किलोमीटर तक के रीजन में यह साफ हवा प्रोवाइड करवाएगा, जिससे लोग यहाँ पर एक तरीके से हेल्दी रह सकते हैं इस हेल्दी एयर को इनहेल करके। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस की हुई हैं। ओके, नाउ अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ, बट उससे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा यहाँ तक पहुँच चुके हो तो देखो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। यहाँ पे आपसे कोई चार्ज नहीं जा रहा है, चार्ज नहीं लिया जा रहा है लाइक करने का, तो एक मतलब एक सेकंड लगने वाला है। वीडियो को लाइक कर दोगे बहुत सपोर्ट मिलेगा, बहुत मोटिवेशन मिलता है, साथ ही साथ ये वीडियो बहुत सारे लोगों तक भी रीच करता है। ओके, तो यहाँ पर ज़रूर लाइक करना। नाउ उसके बाद आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे आर्टिकल बात करता है पंजशीर के बारे में, तो यहाँ पर एक ही आर्टिकल वर्ल्ड सेक्शन पे आपको देखने को मिलेगा। ज़्यादा इसके बारे में डिस्कशन नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पर अफगानिस्तान को लेकर बहुत कुछ आप लोगों ने पढ़ लिया है, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके पास आ चुकी है। हाँ, आर्टिकल के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो टू द पॉइंट ज़रूर मैं बात करने वाला हूँ। वो बात यह है कि पंजशीर वैली के बारे में डिस्कशन हो रहा है पिछले कुछ दिनों से कि पंजशीर वैली आज के टाइम पर पूरी तरह से कंट्रोल में आ चुकी है तालिबान के, मतलब फॉल ऑफ पंजशीर वैली ये फेस हम लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पर तालिबान का पूरी तरह से कंट्रोल हो चुका है इस वैली के ऊपर। देखो जब तालिबान ने कंट्रोल करना शुरू करा, देखो 15 अगस्त एक डेट थी जब क्या हुआ, काबुल के ऊपर कब्जा किया तालिबान ने और वहाँ के जो प्रेसिडेंट थे यानी कि अशरफ गनी थे वो भाग चुके थे। एक तरीके से पंद्रह अगस्त को पूरी तरह से पूरे अफगानिस्तान को क्लेम कर लिया था तालिबान ने, बोला कि अब हमारा कब्जा हो चुका है। लेकिन उस पूरे अफगानिस्तान में एक छोटा सा एरिया बच गया था, वो था पंजशीर वैली। पंजशीर वैली को पहले भी कोई नहीं कब्जा पाया, अब भी नहीं कोई कब्जा पाया था, लेकिन अब यहाँ पर तालिबान ने इसको कैप्चर कर लिया है। उसी को लेकर यहाँ पर यह आर्टिकल में चर्चा की गई। मैं भी आपको मैप में दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे यह है अफगानिस्तान का मैप और अफगानिस्तान पर पूरी तरह से कंट्रोल हुआ। यहाँ पे आपको काबुल दिखाई पड़ रहा होगा और काबुल अफगानिस्तान की कैपिटल है। 15 अगस्त को काबुल के ऊपर कब्जा किया था तालिबान ने। उसके बाद ऊपर आपको ये पंजशीर प्रोविंस दिख रहा होगा, ये छोटा सा, ये जो डार्क ब्लू कलर का है ये है पंजशीर, ठीक है। यही यहाँ पर स्टेट है जिसको यहाँ पर काबुल सॉरी यहाँ पर कोई भी कब्जा नहीं पाया था, पिछले चालीस साल के अंदर कोई नहीं कब्जा पाया है, लेकिन अब यहाँ पर तालिबान ने इसके ऊपर पूरी तरह से कब्जा कर लिया है, अपना झंडा भी लहरा दिया है। तो इसके बारे में यहाँ पर आर्टिकल के अंदर बताया गया।
नाउ इस वैली के बारे में मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ जो कि प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे पूछी जा सकती है। तो एक सेकेंड, तो यहाँ पर प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि यहाँ पर पंजशीर वैली के रिगार्डिंग पूछा जा सकता है। मैं आपको बताता हूँ, देखो तालिबान ने कंट्रोल किया था काबुल के ऊपर 1996 में। देखो 1996 से लेकर 2001 तक जो है तालिबान का पूरी तरह से कंट्रोल रहा अफगानिस्तान के ऊपर। 2001 के अंदर यहाँ पर वो 9/11 अटैक हुआ, उसके बाद यहाँ पर यूएसए अफगानिस्तान के अंदर घुसा, यूएसए ने यहाँ पर तालिबान को हटाया वहाँ से और उसका टेररिज्म को ख़त्म करने की पूरी कोशिश करी, वहाँ पर सरकार बनाई, ये सब कुछ देखने को मिला था, ठीक है। अब क्या हुआ, तब भी क्या हुआ, तब के समय में भी क्या हुआ, तालिबान ने पूरी तरह से पंजशीर वैली को कंट्रोल में नहीं किया था। और एक तरीके से यूएसए जब आया था तो यूएसए भी अपने प्रॉपर ऑपरेशन नहीं कर पाता था पंजशीर वैली के अंदर। तो मतलब पंजशीर वैली इतना ज़्यादा रेजिस्टेंस में रही है तालिबान के, एंटी तालिबान फोर्स यहाँ पर देखने को मिली है। बहुत सारे लीडर हैं जो कि तालिबान के अगेंस्ट में थे, यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिला। और साथ ही साथ इस पंजशीर प्रोविंस को इंडिया, ईरान, रशिया, इन सब ने मिलकर सपोर्ट किया। जो लोग यहाँ पर तालिबान को रजिस्ट कर रहे थे, तालिबान के अगेंस्ट में थे, उन सबको यहाँ पर ये कंट्री सपोर्ट करती थी। ओके, उसके बाद आप कह सकते हो 20 साल बाद वापस से ये सिचुएशन हम लोगों ने देखने को मिली। मतलब 20 साल बाद तालिबान ने क्या करा, ऑलमोस्ट पूरे अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा कर लिया है, इंक्लूडिंग पंजशीर वैली। तो पंजशीर वैली के ऊपर भी कब्जा हो चुका है। नाउ पंजशीर वैली की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, तो ये आपको कंट्री का जो अफगानिस्तान है उसके नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में देखने को मिलेगा। जैसे हमने डिस्कस किया, ये कंट्री था अफगानिस्तान, ऊपर आपको पंजशीर वैली देखने को मिलेगा। तो नदन वाले रीजन में ये पंजशीर वैली है। हिंदुकुश माउंटेन रीजन के पास में आपको देखने को मिलेगा। आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, जो ये हिंदुकुश माउंटेन रेंज है इसमें एक पास है, ठीक है, इसमें एक पास बना हुआ है जो कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान को कनेक्ट करता है, ठीक है। किसको? अफगानिस्तान और पाकिस्तान को कनेक्ट करता है। वो पास कौन सा है, उसका नाम क्या है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है। आप कह सकते हो यहाँ पर मैंने पंजशीर वैली के बारे में आपको बताया। साथ ही साथ यहाँ पर इस वैली के अंदर ये जो वैली है एक तरीके से आप कह सकते हो यहाँ पर माउंटेन्स देखने को मिल जाएंगे। नॉर्थ साउथ में कोहिस्तान माउंटेन्स हैं और उसके बाद आप कह सकते हो कि यहाँ पर और भी माउंटेन्स देखने को, पंजशीर माउंटेन नॉर्थ साइड में है और कोहिस्तान माउंटेन साउथ साइड में, ठीक है। ये सारे माउंटेन्स देखने को मिलेंगे। प्लस इसका टेरेन काफ़ी हद तक डिफिकल्ट है, इस वजह से लोग यहाँ पर नहीं जा पाते हैं। बट आज के टाइम पर आप कह सकते हो यहाँ पर हो चुका है काम, तालिबान का कंट्रोल आ चुका है। देन उसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 12 के ऊपर, दैट इज बिजनेस सेक्शन. यहाँ पे एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। आ, ये ही आर्टिकल इकलौता आर्टिकल है जो कि आप पढ़ सकते हो, जिसमें चर्चा हो रही है फाडा ने, एफ ए डी ए यानी federation of automobile dealer association, इन्होंने यहाँ पर अपना एक रिपोर्ट दिया कि जो ऑटो सेल्स है यानी कि ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर जो हमारी टू व्हीलर फोर व्हीलर हैं, एक तरीके से ये लैक लस्टर के अंदर है। लैक लस्टर मतलब मंदा, ठीक है, जो लस्टर मतलब चमक, अब लैक मतलब कमी, तो चमक में कमक मतलब एक तरीके से मंदापना, मंदा देखने को मिला, काम के अंदर मंदी देखने को मिली है। इस बार यहाँ पर फेस्टिवल सीज़न के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि मतलब कोई ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर कुछ इतना भी ग्रोथ नहीं देखने को मिलने वाली है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। ऑटोमोबाइल सेक्टर हमारा काफ़ी हद तक ग्रोथ में काफ़ी मतलब डाउन जाता हुआ नजर आ रहा है काफ़ी लंबे समय से। बीच में एक बार ग्रोथ थोड़ी सी देखने को मिली थी, बट यहाँ पर ग्रोथ इसकी अप डाउन अप डाउन बहुत ज़्यादा हो रही है, खासकर इस कोविड नाइन्टीन पैंडमिक लॉकडाउन इन सब चीज़ों की वजह से वापस से इसके अंदर बहुत सारे डायनामिक्स देखने को मिले।
ओके, नाउ अब चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेशन के ऊपर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो देखो यहाँ से मैं थोड़ा सा तेज़ भी बोलना चाहूँगा क्योंकि हमें अब यहाँ पर लगभग पंद्रह सोलह या फिर अठारह मिनट है, उसमें हमें एडिटोरियल्स को कवर करना पड़ेगा। इतना टाइम इनफ है हमारे लिए एडिटोरियल को पढ़ने के लिए। मैं आपको बताता रहूँगा क्या क्या है। तो पहले आर्टिकल में निपा वायरस के बारे में चर्चा हुई, यहाँ पर वापस से पंजशीर वैली के बारे में चर्चा हुई, पंजशीर फॉल हो गया, ये सब हमने डिस्कस कर लिया, इसको डिस्कस यहाँ पर नहीं करेंगे। यहाँ पर निपा वायरस के बारे में जानेंगे हम लोग, कल भी डिस्कस किया था हमने। उसके बाद हमारी इकोनॉमी कैसे इंप्रूव हो सकती है, हमें किस किस चीज़ के ऊपर ध्यान देना चाहिए, यहाँ पर जो ऑथर है इन्होंने काफ़ी अच्छे अपने व्यूज़ लिखे हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर जो है एप्पल स्टोर ऐप, एप्पल और गूगल काफ़ी चर्चा में है, वो क्यों चर्चा में है मैं आपको एक छोटा सा यहाँ पर ओवरव्यू देने वाला हूँ। उसके बाद एक आर्टिकल एसेट मोनेटाइजेशन को लेकर है, तो नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के बारे में चर्चा हो रही है, इसको सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे। अगर यहाँ पर डिस्कस नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, क्योंकि कल भी हमने इसके बारे में डिस्कशन किया था, परसों भी डिस्कशन किया था, वहाँ से आप लोग देख सकते हो। बट यहाँ पे कोशिश करूँगा कि मैं इसको भी कवर कर पाऊँ। उसके बाद एट द लास्ट हम यहाँ पर बात करेंगे जो सी ए पी एफ है, वहाँ पर हमें एक ट्रिब्यूनल की ज़रूरत है और यहाँ पर उस ट्रिब्यूनल से क्या फ़ायदे हो सकते हैं उसके बारे में चर्चा की गई। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले निपा वायरस से। तो आज के टाइम पर पैंडेमिक का समय चल रहा है, कोरोना वायरस देखने को मिला, लॉकडाउन देखने को मिला, उसी के बीच में निपा वायरस एक और वायरस आ चुका है जो कि केरला के कोझिकोड डिस्ट्रिक्ट के अंदर देखने को मिला है और वहाँ पर लगभग एक बारह साल का बच्चा था, उसकी डेथ हुई है इस निपा वायरस की वजह से। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं और डेथ होने के बाद और भी बहुत सारे आप कह सकते हो सस्पेक्टेड केसेस देखने को मिले हैं अभी, और कन्फर्म केसेस भी निकल कर आए हैं, लगभग अट्ठारह और केसेस निकल कर आ चुके हैं निपा वायरस के। तो निपा वायरस भी काफ़ी हद तक खतरनाक है। तो यहाँ पर यही सारी चीज़ें बताई गई, बट अब हम लोग इंपॉर्टेंट पढ़ेंगे जो हमारे एग्जाम में पूछा जा सकता है निपा वायरस के रिगार्डिंग। ये आर्टिकल आपका GS paper two health perspective से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। निपा वायरस एक जूनोटिक वायरस है, आपको ध्यान रखना है। जूनोटिक वायरस वो होते हैं जो कि जानवरों से इंसानों में फैलता है और फिर इंसान जो है आपस में इसको ट्रांसमिट कर सकते हैं, तो ये ट्रांसमिट होता है एनिमल्स टू ह्यूमन। उसके बाद निपा वायरस के पीछे का जो ऑर्गेनिज्म है जिसकी वजह से निपा वायरस क्रिएट होता है वो ऑर्गेनिज्म है राइबोन्यूक्लिक एसिड वायरस। कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है तो वह पैरामाइक्सोविरिडे इस फैमिली से बिलोंग करता है। उसके बाद यहाँ पे जो निपा वायरस है ये पहली बार मलेशिया और सिंगापुर के अंदर आउटब्रेक हुआ था। मलेशिया के अंदर 1998 में सबसे पहली बार निकल कर आया, फिर सिंगापुर में 1999 में सबसे पहली बार ये निपा वायरस पिग्स के अंदर यानी सुअर के अंदर पाया गया। उसके बाद बहुत सारे dogs, cats, goats, horses, sheep इनके अंदर भी यहाँ पर यह वायरस देखने को मिला। लेकिन इस वायरस के पीछे का जो मेन जानवर है वो है बैट यानी कि चमगादड़, और उस बैट को बोला गया फ्रूट बैट। उसका नाम आपको ध्यान रखना है फ्रूट बैट या फ्लाइंग फॉक्स, जो कि कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, टेरोपस। टेरोपस फैमिली से यह बिलोंग करता है। ये जो बैट है ना, ये चमगादड़, ये नेचुरल वायरस है, नेचुरल रिजर्वायर है निपा वायरस का, मतलब नेचुरली इस चमगादड़ के अंदर ये वायरस पाया जाता है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है निपा वायरस का जो नेचुरल रिजर्वायर वो कौन है, वो है टेरोपस। ओके, ये आपको ये वाला चमगादड़ देखने को मिलेगा। इसके यूरिन के अंदर या इसके मल के अंदर, सलाइवा, बर्थिंग फ्लूइड्स, इन सब के अंदर यहाँ पर ये वायरस पाया जाता है। इसके लक्षण बहुत सारे हैं। लक्षण क्या क्या हैं निपा वायरस के, तो बुखार आ गया, सर में दर्द हो गया, थकान सी हो रही है, कन्फ्यूजन हो गया, मेंटल कन्फ्यूजन, आप कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हो और डेथ भी हो जाती है। प्रिवेंशन की बात करें तो आज के टाइम पर कोई वैक्सीन वगैरह नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक भारी भरकम केयर चाहिए, उस केयर से आप लोग यहाँ पर ठीक हो सकते हो, ऐसा यहाँ पर बताया गया।
बाकी मैंने आप लोगों को इस वायरस के बारे में बता ही दिया, ये वायरस कहाँ से फैलता है, बैट से फैलता है। ये एक नेचुरल होस्ट है, ये जो फ्रूट बैट है इसके अंदर नेचुरली ये वायरस पाया जाता है। अगर यहाँ पर इससे कोई भी चीज़ इन्फेक्ट हो सकती है, ये जो है दूसरे जानवर के अंदर फैला सकता है और फिर इस जानवर से दूसरे इंसानों के अंदर फैल सकता है और फिर ये इंसान दूसरे इंसानों के अंदर ये निपा वायरस को फैला सकता है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, छोटी सी इंपॉर्टेंट चीज़ है। नाउ आगे बढ़ेंगे अगले एडिटोरियल की तरफ। अगला एडिटोरियल यहाँ पर बात करता है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बारे में। आज के टाइम पर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की हमें ज़रूरत भी है। एक तरीके से हमें अगर अपनी इकोनॉमी को इम्प्रूव करना है तो उसमें हमें कुछ ना कुछ चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। वो मेन चीज़ें क्या हैं तो यहाँ पर उसके बारे में चर्चा की गई। कोरोना वायरस पैंडेमिक की वजह से जो हमारी इकोनॉमी है वो काफ़ी हद तक बर्बाद हुई, ये सारी चीज़ें बताई गई। आज के टाइम पर हम लोग को ज़रूरत है हमारी एक स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी हो, हमारा हेल्थ सिस्टम हमारा काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग हो, ठीक है। हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को हमें इन्हेंस करने के लिए काफ़ी कुछ स्टेप उठाने पड़ेंगे। हिस्ट्री मैटर करती है, जो इतिहास है वो मैटर करता है। इतिहास में हमें देखना पड़ेगा पिछले तीस साल की इकोनॉमी को, पिछले तीस साल की इकोनॉमी के अंदर क्या क्या रिफॉर्म्स हुए हैं और एक तरीके से जो ये एविडेंस है वो ये बताते हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म यहाँ पर जिसको लॉन्च किया गया था लगभग नाइनटीन नाइन्टी वन के अंदर, तब से आप देख पाओगे बहुत कुछ यहाँ पर इकोनॉमी के अंदर लिबरलाइजेशन देखने को मिला, ट्रेड व्यापार के अंदर काफ़ी हद तक छूट देखने को मिली है। अब इनके बेसिस पर हम लोगों ने देखा जीडीपी हमारी रेगुलर इंक्रीज हुई है, मतलब तीस साल के अंदर बहुत सारे रिफॉर्म हुए हैं इकोनॉमी के अंदर और उन रिफॉर्म की वजह से इकोनॉमी हमारी ग्रो हुई है। अब जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हैं वो एक तरीके से ज़्यादातर फोकस करते हैं इकोनॉमी के टेक्निकल नेचर के ऊपर, सिस्टम के ऊपर। लेकिन आज के टाइम पर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक तरीके से इकोनॉमी के जो एक तरीके से की पॉइंट्स हैं उनके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। इकोनॉमी के अंदर आपको मेन ड्राइवर्स कौन कौन से देखने को मिलेंगे, एक तो ह्यूमन कैपिटल, मानव के ऊपर आपको खर्चा करना पड़ेगा, ह्यूमन के ऊपर आपको खर्चा करना पड़ेगा, उसकी स्किल्स को डेवलप करना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी के ऊपर आपको खर्चा करना पड़ेगा, अच्छी टेक्नोलॉजी होगी, अच्छा प्रोडक्शन होगा, इकोनॉमिक ग्रो होगी। लेबर के ऊपर आपको खर्चा करना पड़ेगा, लेबर को और ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाया जा सकता है, और ज़्यादा पढ़ा लिखा और ज़्यादा इफेक्टिव बनाया जा सकता है, जिससे काम को और ऊंचे स्तर पर लेकर जाया जा सके। डिस्पोजल इनकम को आपको इंप्रूव करना पड़ेगा, लोगों की इनकम को इंप्रूव करना पड़ेगा, प्लस कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी कि खर्चा लगाना पड़ेगा, सरकार को यहाँ पर खर्चा करना पड़ेगा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि एक तरीके से की पॉइंट्स हैं किसी भी इकोनॉमी के लिए। इन पे हम लोग पैसा खर्च करेंगे तभी हमारी इकोनॉमी ग्रो होती हुई नजर आएगी, हमारे बिजनेसेस ग्रो होते हुए नजर आएंगे। तो ये सारी चीज़ यहाँ पर देखने को मिली। अब यहाँ पर बोला गया सबसे पहले जो ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल है, जो ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल फॉर्मेशन है, यहाँ पर आप कह सकते हो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी इकोनॉमी के अंदर देखने को मिलेगी, क्योंकि आज के टाइम पर क्वालिटी एजुकेशन नहीं है लोगों के पास, उनके पास इतनी स्किल्स नहीं है, इसकी वजह से यहाँ पर हमारा ह्यूमन जो रिसोर्स कैपिटल है वो काफ़ी हद तक कम देखने को मिलेगा। तो जो ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल है हमें उसको इंक्रीज़ करना पड़ेगा। बहुत सारी कंट्री काफ़ी हद तक आगे चल रही है। ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल की जो रैंक है इसमें इंडिया जो है स्टैंड करता है एक सौ तीन नंबर पर, जबकि श्रीलंका की सत्तर रैंक है, चाइना की चौंतीस रैंक है, साउथ कोरिया की सत्ताईस रैंक है। तो सत्ताईस साउथ कोरिया ने काफ़ी अच्छा काम किया है, लोगों के ऊपर खर्चा किया है, लोगों की स्किल्स को डेवलप किया है।
उसके बाद वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, वर्ल्ड बैंक के डेटाबेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे बात करी गई जो जीडीपी है 2019 के अंदर, तो यहाँ पर इंडिया की जीडीपी काफ़ी हद तक गिरी थी, बहुत ज़्यादा लो देखने को मिली है और दूसरी कंट्रीज़ की जीडीपी हमने इंक्रीज होती हुई नजर आई। क्यों? क्योंकि उन्होंने लोगों के ऊपर पैसा खर्च किया है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर एक और इंडेक्स आया था डेलॉइट करके, यहाँ पर एक डेलॉइट करके एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी और यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिव मास इंडेक्स की रिपोर्ट आई थी। इसके अंदर बात करें तो भारत के अंदर जो मजदूरी है वो आर्ली बेसिस पर यानी घंटे भर की 1.7 डॉलर्स के आसपास है, जबकि दूसरी कंट्रीज़ के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, साउथ कोरिया के अंदर, चाइना के अंदर अड़तीस डॉलर, चौबीस डॉलर, बीस डॉलर इतना इतना अमाउंट है। तो इंडिया के अंदर एक लोवेस्ट वेज भी आपको देखने को मिलेगा। जो इनकम है लोगों की वो बहुत ज़्यादा कम है। जब इनकम नहीं होगी तो डिमांड नहीं बढ़ेगी, डिमांड नहीं होगा प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं होगा इकोनॉमी हमारी ग्रो नहीं होगी। तो ये चीज़ें देखने को मिलती है। सबसे पहले आपको इनकम बढ़ानी पड़ेगी। इनकम बढ़ाने के लिए लोगों के ऊपर आपको थोड़ा सा ज़्यादा काम भी करना पड़ेगा और एक तरीके से उनके स्किल्स को डेवलप करना पड़ेगा। ये कुछ चीज़ें हैं जिससे हम लोग अपनी इकॉनमी को थोड़ा सा डेवलप कर सकते हैं। अब लेबर प्रोडक्टिविटी के ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। जो ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल है उसके अंदर कमी देखने को मिली, जो टेक्नोलॉजी है उसके अंदर कमी देखने को मिली। इससे क्या होता है, आप अगर लोगों के ऊपर पैसा नहीं खर्च कर रहे हो, उनकी स्किल्स को नहीं बढ़ा रहे हो, तो जो प्रोडक्टिवनेस है वो भी आप कहीं ना कहीं लेबर की कम होती हुई नजर आएगी। ये चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलती है। जो लेबर प्रोडक्टिविटी है ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। लेबर को प्रोडक्टिव होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या है, आज के टाइम पर जब उनके ऊपर आप काम नहीं करोगे तब तक वो प्रोडक्टिव नहीं होंगे, तो उनके ऊपर थोड़ा सा आपको खर्चना पड़ेगा, उनके ऊपर आपको पैसा लगाना पड़ेगा। प्लस उसके बाद आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर की कमी भी इकोनॉमी के अंदर काफ़ी बड़ा प्रभाव डाल सकती है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर को आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज करना पड़ेगा। Capital expenditure in the sense आपको इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रीज करना पड़ेगा, बिजनेस सर्विसेज को आपको प्रोवाइड करवाना पड़ेगा, और भी आप लोग बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा सकते हो पैसा खर्च के, यानी सरकार ये काम कर सकती है, प्राइवेट पार्टनर और इसी तरीके गवर्नमेंट मिलकर काम कर सकते हैं इन चीज़ों के अंदर, जिससे हमारी इकॉनमी ग्रो हो सकती है। ये चीज़ हम लोग को देखने को मिली। प्लस और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके अंदर लगातार कमियाँ देखने को मिलती हैं, वो चीज़ें हमें थोड़ी थोड़ी और जो छोटी छोटी कमियाँ हैं उनके अंदर भी सुधार करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेन फोकस ये है कि जो इकॉनमी है उसके अंदर आपको एक फ्रेश रिफॉर्म की ज़रूरत है, और रिफॉर्म वो इस बेसिस पर हो सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया, ह्यूमन स्किल्स के ऊपर आप खर्च सकते हो, लेबर प्रोडक्टिविटी के ऊपर आप खर्च सकते हो, नई नई टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर आप पैसा खर्च सकते हो। तो ये चीज़ें आप इनके बेसिस पर आपकी इकॉनमी ग्रो होती हुई नजर आएगी। तो इन चीज़ों के ऊपर आपको फोकस रखना पड़ेगा। पहला, आपको बड़ा सा बड़ा इन्वेस्टमेंट अपने अंदर अट्रैक्ट करना पड़ेगा, अपनी कंट्री के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करो, ठीक है। आप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग होगी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बढ़ेंगे तो सर्विसेज भी बढ़ेंगी, लोग काम करने, लोगों की जरूरत पड़ेगी काम करने के लिए, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, लोगों का लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड, रहने सहने का तरीका बढ़ेगा, रहने सहने का तरीका बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगी, हमारी कंपनी जो कंट्री है सॉरी उसकी इकॉनमी ग्रो होगी। तो यहाँ पर ये सबसे मेन स्टेप है कि आप लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करो ह्यूमन कैपिटल के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर, ये मेन स्टेप होगा अगर आपको जीडीपी ग्रो करनी है तो। उसके बाद कुछ और एडवांस मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर सजेशन यह है कि इंडस्ट्री 4.0 एक नया इंडस्ट्री हम लोग को देखने को मिलने वाला है। इंडस्ट्री 4.0 को लेकर एक एडिटोरियल आया था हाल ही में, मैंने काफ़ी कुछ डिस्कशन किया था, सारे नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। अभी यहाँ पर उसके बारे में इतनी चर्चा नहीं हो रही है, तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। इंडस्ट्री 4.0 यहाँ पर एक तरीके से एक नई टेक्नोलॉजी की तरह दिखने वाली आने वाले टाइम पर। Three D printing, artificial intelligence, internet of things, सब कुछ इंटरनेट के बेसिस पर, डिजिटल बेसिस पर काम चलने वाला है। तो इसके थ्रू आपको टेक्नोलॉजी को इंप्रूव करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप लोग पुरानी टेक्नोलॉजी से काम कर रहे हो और दुनिया इंडस्ट्री 4.0 की तरफ बढ़ रही है, ठीक है। मतलब सब कुछ यहाँ पर ऑनलाइन पहुँच रहा है, डिजिटल यहाँ पर सारा डेटा क्रिएट हो रहा है और आप यहाँ पर पुरानी टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़े हो। तो आपको समय के साथ अपडेट करना पड़ेगा, अपडेट होना पड़ेगा, तभी आप अपने जीडीपी, अपनी इकॉनमी को ग्रो कर सकते हो। भारी भरकम ज़रूरत है कि यहाँ पर हमारी पर कैपिटा इनकम इंक्रीज हो, और वो कैसे हो सकती है जब हम लोग अपने वर्कर्स को ज़्यादा से ज़्यादा वेजेस प्रोवाइड करवाएं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा मजबूती, मजबूत, मजदूरी प्रोवाइड करवा सकते हैं उनकी हायर स्किल्स को देखकर, क्योंकि उनकी स्किल्स बढ़ेंगी तो काम भी अच्छा करेंगे, प्लस उनको वेजेस भी अच्छा मिलता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर हमारा फोकस कर सकते हैं और इससे हम अपनी इकॉनमी को ग्रो कर सकते हैं। ओके, हमें यहाँ पर ये अपना अप्रोच रखना पड़ेगा, एक सिस्टमेटिक बेसिस पर अप्रोच रखना पड़ेगा। देखो क्या होता है, कोई भी यहाँ पर बिजनेस है, ठीक है, उसको एक तरीके से गुड एनवायरनमेंट चाहिए होता है, एक अच्छा यहाँ पर एक तरीके से वातावरण चाहिए होता है। और आप कह सकते हो जो प्रोसेस ऑफ रिफॉर्म है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको समय समय पर यहाँ पर रिफॉर्म्स लाने होंगे, बदलाव लाने होंगे। इस पॉलिसी के बेसिस पर आपको एक अपना अप्रोच रखना पड़ेगा जिससे आप लोग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हो अपने इकॉनमी सेक्टर के अंदर। तो ये कुछ की चीज़ें हैं जिसके ऊपर आप फोकस करना है, की चीज़ें जो कि मैंने अभी आपको बताया था। तो ये कुछ सेक्टर हैं जिनके ऊपर आप लोग पैसा खर्च कर अपनी इकॉनमी को ग्रो कर सकते हो। तो यहाँ पर ऑथर के द्वारा ये कुछ सजेशंस लिखे गए हैं। ओके, नाउ अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। थोड़ी स्पीड तेज हो गई होगी मेरी क्योंकि हमें कवर करना है, तो I hope आपको, देखो कोई भी क्वालिटी के अंदर कोई भी कमी नहीं होगी, वो मेरी जिम्मेदारी है, मैं आपको सारी चीज़ें कवर करके देता हूँ। तो लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा, थोड़ा सा यहाँ पर और ज़्यादा मतलब सतर्क होकर सुनना पड़ेगा। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ये काफ़ी हद तक चर्चा में। अब आर्टिकल इतना कुछ खास नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, लेकिन क्या है आपको पता होना चाहिए। अभी क्या हो रहा है, देखो आज के टाइम पर क्या होता है, आईफोन है और एंड्रॉयड फ़ोन है। आईफोन के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, ऐप स्टोर देखने को मिलता है, और एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, जो आपके गूगल प्ले स्टोर होते हैं वो देखने को मिलता है, ठीक है। अब क्या है, ऐप स्टोर और प्ले स्टोर, इन सब के ऊपर क्या मिलता है आपको, ऐप्स मिलते हैं जिसको आप लोग अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हो, ठीक है। व्हाट्सएप, फेसबुक या कोई भी एजुकेशनल ऐप हो गया, उन सबको इंस्टॉल करते हो। अब क्वेश्चन ये है, क्या ऐप ऐसे ही बनाकर इंस्टॉल कर दिया जाता है? बिल्कुल नहीं। ऐप को बनाने में यहाँ पर पैसा लगता है, प्लस उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो उसको इंस्टॉल करवाने में, यानी कि अब यहाँ पर आईफोन के अंदर हमें ऐप्स स्टोर के अंदर यहाँ पर अगर इस ऐप को लॉन्च करना है तो उसके लिए तीस परसेंट जो कमीशन है वो कौन खाता है, एप्पल खा लेता है। तीस परसेंट कमीशन एप्पल खा लेता है। एप्पल कहता है हमें तीस प्रतिशत पैसा दो, उसके बाद हम आपका ऐप अपने ऐप स्टोर पर लॉन्च करेंगे। उसी प्रकार से गूगल प्ले स्टोर यहाँ पर लॉन्च करने वाला है। जो गूगल प्ले स्टोर है वो यहाँ पर ये काम करने वाला है कि ये लोग भी पैसा लेंगे, कुछ कमीशन खाएंगे, उसके बेसिस पर किसी ऐप को लॉन्च करेंगे। तो इसी की वजह से जो साउथ कोरिया है, साउथ कोरिया ने इसको पूरा अगेंस्ट में गया। साउथ कोरिया ने बोला, साउथ कोरिया की जो पार्लियामेंट है इसमें जितने भी सांसद थे इन्होंने सबने मिलकर एक बिल पास किया। इन्होंने बोला कि देखो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ऐसा है तो कंपनी छोड़ के चले जाओ, हमारी कंट्री, हमें ज़रूरत नहीं है इन कंट्री की, इन कंपनीज़ की।
गूगल की, एप्पल की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये लोग पैसा ले रहे हैं, कमीशन खा रहे हैं। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिली है। वही मुद्दा यहाँ पर भारत के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो भारत के अंदर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया होता है, उसने भी यहाँ पर यह मुद्दा उठाया है। आने वाले टाइम पर इसके ऊपर बवाल आने वाले टाइम पर हम लोग भी देख सकते हैं, हम लोग भी यहाँ पर ये मुद्दा उठा सकते हैं। तो इसमें काफ़ी बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। तो इंडिया भी आज के टाइम पर कह रहा है कि देखो ऐप डेवलपर्स को काफ़ी हद तक यहाँ पर नुकसान पहुँचता है, क्योंकि इसमें इतना पैसा लगता है कि पूछो मत। अब यहाँ पर आप पैसा लगाने के बाद सब चीज़ आपने प्रिपेयर करी है, उसके बाद यहाँ पर तीस परसेंट कमीशन इनको दो, फिर कुछ कमीशन यहाँ पर इनको दो। इससे यहाँ पर क्या हो रहा है, काफ़ी हद तक ये निगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है। तो यहाँ पर इंडिया भी इसके अगेंस्ट में ही है, प्लस साउथ कोरिया ने भी अपना एक स्टेप उठाया। तो आपको ध्यान रखना है यह मुद्दा किसके ऊपर है, ये लोग कुछ कमीशन खा रहे हैं उसके ऊपर यहाँ पर ये पूरा का पूरा मुद्दा है। और कुछ कमीशन भी नहीं, ये बहुत ज़्यादा होता है, तीस परसेंट कमीशन एप्पल यहाँ पर अपने ऐप स्टोर पर किसी ऐप को लॉन्च करने के लिए ले रहा है। मान लो मुझे कोई ऐप लॉन्च करना है, अपना ऐप लॉन्च करना है, तो यहाँ पर मुझे कमीशन देना पड़ेगा, प्लस इन लोगों को भी, प्लस उसके बाद उसको मैनेज करने के लिए जो ऐप डेवलपर्स होंगे और भी लोग होंगे उनको पैसा लग देना पड़ेगा। तो इससे यहाँ पर लोग आगे ही नहीं बढ़ेंगे, इससे कहाँ बढ़ेंगे आगे लोग, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेंगी। ओके, तो यहाँ पर इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल पहले हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, बाद में हम लोग नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के बारे में आएंगे। यहाँ पे एक आर्टिकल में चर्चा हो रही है कि हमें ज़रूरत है एक ट्रिब्यूनल की। ट्रिब्यूनल की ज़रूरत है किसके अंदर, सीएपीएफ के लिए। सीएपीएफ मतलब सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पर सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स कौन सी है, सॉरी सीआरपीएफ, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, जो सीआरपीएफ है वो भी सीएपीएफ के अंडर में आती है। सीएपीएफ की फुल फॉर्म होती है central armed police force. CAPF के अंदर आपको बहुत सारी फोर्सेस देखने को मिलेंगे। यह आर्टिकल आपका सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर थ्री पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। देखो सीएपीएफ के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, फिर उसके बाद आगे हम इस आर्टिकल के बारे में डिस्कस करेंगे। सीएपीएफ के अंदर आज के टाइम पर सात सिक्योरिटी फोर्सेस आती हैं भारत के अंदर, आपको ध्यान रखना है। सात फोर्सेस वो कौन कौन सी हैं, एक है असम राइफल, फिर उसके बाद बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, देन उसके बाद सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, उसके बाद सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, फिर Indo Tibetan border police, national security guard, सशस्त्र सीमा बल। तो ये सारी फोर्सेस आती हैं सीएपीएफ के अंडर। तो यहाँ पे बोला गया आज के टाइम पर जो सीएपीएफ है उसके लिए ट्रिब्यूनल की जरूरत है। आपको मालूम होगा कल मैंने ट्रिब्यूनल के बारे में पढ़ाया था। देखो हाई कोर्ट होता है, सुप्रीम कोर्ट होता है, उसी प्रकार से एक ट्रिब्यूनल होता है। तो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ना जाने के बजाय यहाँ पर आप ट्रिब्यूनल में जा सकते हो अपने केस की सुनवाई करने, और वहाँ पर जल्दी से मुद्दा देख भी लिया जाता है और जल्दी से यहाँ पर सुनवाई की जाती है। तो एक ट्रिब्यूनल हो सकता है, ट्रिब्यूनल की ज़रूरत है हम लोग को सीएपीएफ के लिए, क्योंकि बहुत सारे केसेस होते हैं इन फोर्सेस के जो कि ये लोग यहाँ पर हाई कोर्ट वगैरह में देते हैं, लोग जो कि लंबे समय से पेंडिंग रहते हैं। यहाँ पे बोला गया जो ज़्यादातर केसेस हैं जो कि हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज करे जाते हैं, इनमें काफ़ी लंबा समय लग जाता है। जो इंक्वायरीज वगैरह ये कंप्लीट होने में इनको तीन से छः महीने लगते हैं। तो क्या फ़ायदा, तीन से छः महीने में इंक्वायरीज हो रही हैं। प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो कोई भी ऑफिसर है उसको अगर चार्जशीट किया जा रहा है तो उसमें काफ़ी लंबा समय लग रहा है, और मतलब ये समय वैसे ही लग रहा है जो कि बाकी केसेस के अंदर लगता है। तो ये चीज़ें कहीं गलत हैं। तो यहाँ पर क्या है, अगर आपको केसेस सॉल्व करना है तो इसके लिए आप लोग अपना ट्रिब्यूनल सेटअप कर सकते हो। और यहाँ पर बोला गया कि आज के टाइम पर जो इतना लंबा समय लग रहा है, इंक्वायरी के अंदर बहुत ज़्यादा लंबा समय लग जाता है। आप कह सकते हो बहुत सारे लोग आज के टाइम पर फेल हैं, एक तरीके से आप कह सकते हो कि जब कभी केसेस की सुनवाई होती है तो वहाँ पर लोग अपीयर होना यहाँ पर आ, किस मतलब किसी वजह से अपीयर नहीं हो पाते हैं, क्योंकि केसेस की जब सुनवाई होगी तो जाना ही पड़ेगा, तो लोग जा नहीं पाते हैं, ये चीज़ें देखने को मिलती है। फिर उसका जो इंक्वायरी है उसको पोस्टपोन कर दिया जाता है, फिर जो ये इंक्वायरी है फिर उसको एक तरीके से और पोस्टपोन कर दिया जाता है। ऐसे यहाँ पर ज़्यादातर केसेस के अंदर देखने को मिला। जो बार बार डिले हो रहा है इससे यहाँ पर मैटर और ज़्यादा बेकार हो जाता है, ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है। तो इंक्वायरी यहाँ पर टू द पॉइंट अपने बेसिस पर हो, उसके बारे में यहाँ पे बोला गया। उसके बाद यहाँ पर बोला गया जो इंक्वायरी अथॉरिटी है, देखो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आज के टाइम पर जो इंक्वायरी अथॉरिटी है वो काफ़ी हद तक बिजियस देखने को मिलेगी, तो उसके हिसाब से हम लोग को अपना एक ट्रिब्यूनल को सेटअप करना पड़ेगा। आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा डिले देखने को मिलता है, मतलब जितने भी यहाँ पर ये केसेस हैं वो काफ़ी देरी हो जाती है इनके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर देरी हो जाती है तो आपको उसके बेसिस पर एक ट्रिब्यूनल होगा, तो इसका एक सबसे बड़ा ये सोल्यूशन हो सकता है कि आप ट्रिब्यूनल को सेटअप कर सकते हो। तो सोल्यूशन यहाँ पर यही बोला गया एग्जैक्टली, आप एक ट्रिब्यूनल बना लो और ट्रिब्यूनल के अंदर आप ये अपने केसेस देखवा सकते हो और ट्रिब्यूनल के अंदर जो ये केसेस हैं वो जल्दी जल्दी यहाँ पर सुनवाई इनकी हो भी जाएगी। ओके, तो इससे क्या होगा, आप कह सकते हो बहुत जल्दी तरीके से, इससे क्या होगा, जो स्पीडी डिलीवरी ऑफ जस्टिस है वो मिलेगा लोगों को, एक तरीके से बहुत तेज़ी से लोगों को अपना जस्टिस मिल जाएगा, ये चीज़ें बताई गई। नाउ ट्रिब्यूनल एग्जैक्टली क्या होता है, कल मैंने आपको पढ़ाया था, आज मैं आपको ट्रिब्यूनल के बारे में कुछ चीज़ें बता देता हूँ। यह आर्टिकल भी आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो ट्रिब्यूनल आप कह सकते हो कि जैसे सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट होता है उसी प्रकार से ट्रिब्यूनल होता है। जो ट्रिब्यूनल वर्ड है ये वर्ड ट्रिब्यून से निकल कर आया है और ट्रिब्यूनल जो है एक तरीके से मैंने आपको बताया जनरली कोई एक पर्सन हो गया, इंस्टीट्यूशन हो गया, जो कि वहाँ पर आप कह सकते हो जिसके पास अथॉरिटी है कि वो जज करे लोगों को, प्लस जो लोगों के बीच में डिस्प्यूट है या फिर कोई मुद्दा उठाए उसको सॉल्व कर सके, उसी के बेसिस पर ट्रिब्यूनल बनाया जाता है ताकि ये मुद्दों को सुलझा सके। इसके अंदर बहुत सारे मुद्दे देखे जाते हैं, जैसे कि आप कह सकते हो डिस्प्यूट वाले हो गए, कोई लड़ाइयाँ चल रही हैं, केस हो रहा है, टैक्स को लेकर केस है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिया जाता है, मतलब कुछ यहाँ पर ये डिसीजन वगैरह भी लिए जाते हैं, जजेस की तरह यहाँ पर काम किया जाता है। ट्रिब्यूनल की ज़रूरत क्या है, तो ट्रिब्यूनल की ज़रूरत इसलिए है हमें आज के टाइम पर क्योंकि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के अंदर आज के टाइम पर केसेस बहुत ज़्यादा हैं। इससे क्या होता है, केसेस और ज़्यादा होते हैं तो पेंडिंग पड़े रहते हैं, तो पेंडेंसी ऑफ केसेस कम हो जाएंगे, इस वजह से यहाँ पर हमें ज़रूरत है ट्रिब्यूनल की। तो यहाँ पे भी उसी के बारे में चर्चा हुई। साथ ही साथ जो ट्रिब्यूनल है इनको सेटअप किया गया था ताकि जो कोर्ट के ऊपर वर्कलोड है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के ऊपर आज के टाइम पर जो इतना वर्कलोड देखने को मिल रहा है वो वर्कलोड कम से कम हो जाए। ओके, जो ये ट्रिब्यूनल है वो आज के टाइम पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक तरीके से बहुत सारे केसेस के अंदर आप कह सकते हो यहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर यहाँ पे डिस्प्यूट को सुनवाई करता है, मतलब कौन कौन से केसेस की सुनवाई करता है, तो एनवायरनमेंट को लेकर, आर्म फोर्स को लेकर या टैक्स का कोई डिस्प्यूट हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव इशू का कोई डिस्प्यूट हो गया, तो इन सब की सुनवाई यहाँ पर ट्रिब्यूनल के अंदर की जाती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और आपको ध्यान रखना है जो हमारा ओरिजिनल संविधान है उसका ट्रिब्यूनल बिल्कुल भी पार्ट नहीं है। ट्रिब्यूनल को फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ऐड किया गया था, बयालीसवां अमेंडमेंट किया था, तब उसके अंदर आर्टिकल थ्री टू थ्री ए को ऐड किया गया और आर्टिकल थ्री टू थ्री बी को ऐड किया गया। तो आर्टिकल थ्री टू थ्री जो ए है वो डील करता है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल से, और जो आर्टिकल थ्री टू थ्री बी है वो ऐड एक तरीके से मैटर करता है, डील करता है बाकी सारे मैटर से।
अब यहाँ पर जो बी वाला है, जैसे हमने डिस्कस डिस्कस किया कि जो ए वाला है वो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव वाले इशू होंगे उनको देखेगा। लेकिन यहाँ पर जो बी वाला है वो अदर मैटर्स कौन कौन से हो सकते हैं। देखो अदर मैटर्स के अंदर बहुत सारे मैटर हो सकते हैं, जैसे कि टैक्स का मैटर हो गया, फॉरेन एक्सचेंज इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लेकर कोई डिस्प्यूट हो गया, इंडस्ट्रियल लेबर को हो गया, लैंड रिफॉर्म को हो गया, फूड स्टफ, या कोई यहाँ पर आप कह सकते हो किराएदार वाले जो राइट्स होते हैं, रेंट और टीनेंसी वाले राइट्स होते हैं, उनको लेकर कोई डिस्प्यूट हो गया, तो वो सारे यहाँ पर अदर मैटर्स के अंदर आते हैं। तो वो आर्टिकल 323 बी डील करता है। तो आपको ध्यान रखना है, ये ट्रिब्यूनल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। एट द लास्ट यहाँ पर टाइम पूरा हो चुका है। अब यहाँ पर एक आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा, ये मैं कल भी डिस्कस कर चुका हूँ, परसों भी डिस्कस कर चुका हूँ, तो प्लीज़ आप लोग इतना सपोर्ट कर सकते हो, कल वाला वीडियो देख सकते हो। मैंने डिटेल में नेशनल जो एसेट मोनेटाइजेशन प्लान है इसके बारे में डिस्कशन किया है, ठीक है, डिस्कशन किया हुआ है, इस वजह से मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कल वाला वीडियो परसों वाला वीडियो दोनों के अंदर डिस्कशन किया है, तो आप लोग जाकर उसको देख सकते हो, वहाँ पे आपको इसको क्लियरली मिल जाएगा इसके बारे में, ठीक है। अदरवाइज कल नहीं तो मैं इसके बारे में डिस्कशन कर लूँगा। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।